Hello everyone, my name is Parth and welcome back to Restart. I am your chemistry educator and आज के इस सुपर डुपर लेक्चर में हम देख रहे हैं आपके साइंस के टेक्स्ट बुक का chapter number one, that is matter in our surroundings. Video अच्छा लगता है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। जितना शेयर करेंगे उतना ही मुझे मोटिवेशन एंड प्रोत्साहन मिलते रहेगा इस तरह के बढ़िया बढ़िया वीडियोस एंड लेक्चर्स आपके लिए बनाने के लिए। टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर मैं सारे नोट्स प्रोवाइड करता हूं। जो भी मैं पढ़ाता हूं उसका as it is P D F notes आपको मिल जाता है टेलीग्राम पे, तो जरूर से ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल। शुरू करते हैं आज का lecture without wasting any time. Matter in our surroundings, आइए समझते हैं। As we look at our surrounding, हम घर से बाहर निकले हैं, आप रास्ते पे निकले, आपको इतनी सारी चीजें दिखाई देंगी, दूसरे लोग दिखेंगे, एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, आसमान दिख रहा है, सूर्य है, चंद्र है, सितारे हैं, पेड़ पौधे हैं, बहुत सारी चीजें आपको दिखाई देती है। As we look at our surrounding, we see a large variety of things with different shape, size and texture. Texture मतलब अलग अलग तरीके का फील होता है। हवा है, आप फील कर रहे हो, पानी है, गीला लग रहा है, कोई सॉलिड चीज है उसको आप दबा रहे हो, हाँ यार इसको मैं फील कर पा रहा हूं। तो अलग अलग टेक्सचर की, साइज की, शेप की हर चीज आपको इस दुनिया में दिखती है, हमारे आसपास दिखती है, बराबर है, right. Everything in this universe is made up of material which the scientist have named matter. जो कुछ भी हम देखते हैं पूरे यूनिवर्स में, जितना भी कुछ है, जो भी आप देख पा रहे हो, फील कर पा रहे हो, उसको हम बोलते हैं कि वो Matter से बना हुआ। किस चीज का बना हुआ है? Matter से बना हुआ है। साइंटिस्ट लोगों ने नाम दे दिया कि ये किसका बना है, Matter का बना है, मैं किसका बना हूं, Matter का बना है, पेड़ पौधे किसके बने, Matter के बने, एनिमल किसके बने, Matter का बना है, पानी, हवा, सब कुछ क्या है, Matter है। Everything in our universe is made up of nothing but matter. ठीक है, Matter नाम दे दिया। अच्छा, the air we breathe, जो हम सांस लेते हैं हवा में, जो हम खाना खाते हैं, जो पत्थर हैं, जो बादल हैं, सितारे हैं, स्टार्स हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल हैं, even a small drop of water, ठीक है, छोटा सा पानी का ड्रॉप ले लो, और a particle of sand, everything is matter. जो कुछ भी हम देखते हैं वो सब कुछ क्या है, Matter है। All the things mentioned occupy space and have mass. अपनी बात करूं, मेरे पास कुछ मास है, है ना, कुछ तो है मेरे अंदर, है ना, कोई मुझे उठाने जाएगा तो कितना भारी हो गया, मतलब मेरे अंदर कुछ मास है, इसके अंदर कुछ मास है, इसको मैं उठाने की कोशिश करता हूं तो हाँ मुझे कुछ तो फील हो रहा है, इसके अंदर मास है, इसके अंदर मास है, इसके अंदर मास है। मैं पानी पीता हूं, अब यहाँ पे मैंने ये डेढ़ लीटर के बॉटल में पानी भर के रखा हुआ है, तो इसके पास भी कुछ मास है। एंड अगर आप देखो तो ये कुछ स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, इतनी जगह, इतनी सी जगह ये ऑक्यूपाई कर रहा है। और ये पानी अगर मैं किसी और कंटेनर में डालूं, फॉर एग्जाम्पल ये पतीला ले लूं, अब मैंने ये पानी सारा का सारा पतीले में डाल दिया, तो पानी ने कंटेनर चेंज कर लिया, बॉटल से पतीले में आ गया, लेकिन क्या वो अभी भी उसके पास मास है? हाँ है, वजन फील हो रहा है मुझे। क्या वो अभी भी कुछ स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है? ऑफ कोर्स, देखो भाई मेरे हाथ पे काफी सारा इसका वजन पड़ रहा है, इसके पास मास है और ये स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, जगह दिख रही है आपको, इसके अंदर की जगह उसने ऑक्यूपाई कर ली, इसको हम क्या बोलते हैं, वॉल्यूम। तो मुद्दा क्या है, मुद्दा क्या है कि जितना भी Matter है, all the things mentioned Matter around us, it occupies space and has mass. मतलब they both have mass and volume. Volume मतलब बेसिकली गाना गाने का वॉल्यूम नहीं, टीवी का वॉल्यूम नहीं, वॉल्यूम मतलब स्पेस, जगह रोक रहा है, जगह ऑक्यूपाई कर रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं? वॉल्यूम। पानी जगह रोक रहा है, मैं जगह रोक रहा हूं, ये मेरा हेयर का ब्रश ये जगह रोक रहा है, इसके पास भी कुछ ना कुछ मास है, कुछ ना कुछ वॉल्यूम है, स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है। बात तो आपको समझ में आ रही है। बेसिक Matter क्या है? Matter, everything we see around us is made up of matter, it has mass and volume. ठीक। अर्ली इंडियन फिलोसोफर्स, जो पुराने पुराने भारतीय फिलोसोफर्स हैं, जो ऋषि मुनि वगैरह होकर गए हैं पहले, जो ज्ञानी लोग होकर गए हैं, they classified matter in the form of five basic elements. पंचतत्व जिसको बोलते हैं, हवा, धरती, अग्नि, स्काई एंड जल। ठीक है, वायु और एयर को वायु बोलते हैं, अर्थ को धरती बोलते हैं, फायर is अग्नि, स्काई, स्काई को क्या बोलते हैं हिंदी में मुझे नहीं याद, पानी जल होता है। तो ये पंचतत्व, इस तरीके से इन्होंने Matter को क्लासिफाई किया था। Are you understanding? जो अर्ली इंडियन फिलोसोफर्स थे, जो ज्ञानी ऋषि मुनि जो होकर गए हैं, उन्होंने क्या बोला? Matter Matter जो हम हमारे आसपास देखते हैं वो पांच चीजों से बना है, पंचतत्वों से बना है, air, earth, fire, sky and water. लेकिन आज, अच्छा, एंशिएंट ग्रीक फिलोसोफर जो थे, ग्रीक, उन्होंने भी कुछ इसी प्रकार से Matter को क्लासिफाई किया था कि हाँ हवा होती है, धरती होती है, पानी होता है, अग्नि होती है। इस तरीके से इंडियन फिलोसोफर्स और ग्रीक फिलोसोफर्स दोनों ने Matter को क्लासिफाई किया था। लेकिन आज के टाइम पे जो साइंटिस्ट हैं, मॉडर्न साइंटिस्ट, वो Matter को दो तरीके से क्लासिफाई करते हैं। आपको बताता हूं, जो मॉडर्न साइंटिस्ट हैं वो Matter को दो तरीके से क्लासिफाई करते हैं। एक ऑन फिजिकल नेचर, ठीक है, एक क्लासिफिकेशन होता है फिजिकल नेचर पे और एक होता है केमिकल नेचर पे। सिंपल आपको बताऊं, फिजिकल नेचर के हिसाब से किस तरीके का क्लासिफिकेशन बनेगा कि कुछ चीजें हैं जो सॉलिड हैं, सिंपल बता रहा हूं, कुछ चीजें हैं जो लिक्विड हैं एंड कुछ गैस हैं। सॉलिड, लिक्विड, गैस, ये तीन states of matter हमारे पास अवेलेबल है। एंड ये होता है physical classification based on appearance, external appearance, solid है, लिक्विड है, गैस है, ठीक है। एंड जो केमिकल नेचर के हिसाब से क्लासिफिकेशन होता है, ये होता है मेटल्स, आपने सुना होगा मेटल्स होते हैं, मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल्स होते हैं और मेटलॉइड्स होते हैं। उसी तरीके से एलिमेंट्स होते हैं, कंपाउंड्स होते हैं। तो ये होता है केमिकल नेचर के हिसाब से क्लासिफिकेशन। ये तो हम आगे देखेंगे आने वाले चैप्टर्स में, आप ये सब देखते हो। आज हम इस चैप्टर में जो फिजिकल क्लासिफिकेशन है सॉलिड, लिक्विड, गैस का, वो हम यहां पर देखने वाले हैं आज के चैप्टर में। क्या आपको बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाहता हूं? ठीक है, चलिए। तो Matter क्या है, इन्होंने सबसे एक बेसिक बात बताई कि Matter जो है वो पार्टिकल्स का बना हुआ है। पार्टिकल्स कौन से पार्टिकल हैं? देखो, कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, कोई बहुत बड़ा सीक्रेट भी नहीं है। आपको पता है एटम्स होते हैं और एटम्स कंबाइन होकर मॉलिक्यूल बनाते हैं। इतना बेसिक तो आपने शायद आठवीं सातवीं में भी सुना हुआ है। अब मैं पानी की बात करूं तो पानी के अंदर कौन से कौन से पार्टिकल हैं? आप बोलोगे हाँ सर एच टू ओ।
पानी क्या होता है? एच टू ओ, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन मिलकर एच टू ओ, ये पानी बनता है। इसका मॉलिक्यूल होगा, ठीक है, दो हाइड्रोजन एटम इस तरीके से और एक ऑक्सीजन, ये तीनों चीजें मिलकर, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, ये तीनों एटम मिलकर एक पानी का मॉलिक्यूल बनाते हैं, आप इतना जानते हो। तो मुझे बताओ यही सारे मॉलिक्यूल्स, इनको ही मैं पार्टिकल्स बोल सकता हूं, और यही पार्टिकल्स, अभी कहां गया मेरा पानी, ये जो पानी है इसी के अंदर वही सारे पार्टिकल्स हैं, एच टू ओ के सिंगल सिंगल मॉलिक्यूल्स हैं जो इसके अंदर घूम रहे हैं, इसके अंदर इकट्ठा हैं। Are you understanding? तो जो Matter है, जो पानी है, वो पार्टिकल्स का बना है, मॉलिक्यूल्स का बना है। हवा क्या है? हवा में ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, और भी बहुत सारी गैसेस होती है, ये भी छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं। ऑक्सीजन का एक single molecule O two, nitrogen का single molecule N two, C O two का सी कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये सारे पार्टिकल्स मिल, मिलकर हवा बन रही है। उसी तरह पानी बन रहा है यहाँ पे वाटर के मॉलिक्यूल से, पार्टिकल से। सिंपल बात आपको समझ में आ रही है? अच्छा, अब मुझे बताओ, इसके अंदर आपको पानी के पार्टिकल समझ में आ गए। ये मैं अगर एक पार्टिकल मानूं तो ये सारे पार्टिकल क्या है? एच टू ओ है, एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रहा हूं, ठीक है। अब मुझे बताओ, इसमें अगर नमक ऐड किया जाए, सॉल्ट, तो सॉल्ट के भी पार्टिकल्स होंगे। सॉल्ट क्या होता है? जो खाने का नमक हमारे घर पे मिलता है वो क्या है? वो है N A C L, sodium chloride. तो इसमें एक सोडियम का एटम है और एक क्लोरीन का एटम है। सोडियम और क्लोरीन ये एलिमेंट्स होते हैं, आप जानते हो इन्हें, ऐसा नहीं कि आप नहीं जानते हो, समझदार हो आप। सोडियम और क्लोरीन मिलकर N A C L, sodium chloride, घर का टेबल सॉल्ट बनता है। और वो नमक आपने पानी में डाला, आपने उसको स्टर किया, स्टर मतलब क्या, मिक्स किया, तो ये नमक के जो पार्टिकल्स हैं, ये पार्टिकल्स पानी के पार्टिकल्स के बीच में अरेंज हो जाते हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, दया, बात समझिए, इसका मतलब पानी के पार्टिकल्स के बीच में, ये पानी के पार्टिकल्स हैं, इनके बीच में क्या है? इनके बीच में स्पेस है। पानी के पार्टिकल्स सारे के सारे जुड़े हुए चिपके हुए नहीं है, उनके बीच में स्पेसेस होती हैं, और उन स्पेसेस में उन स्पेसेस में सोडियम और क्लोरीन अरेंज हो सकते हैं, यस और नो। तो बेसिकली क्या होता है, matter can mix with each other and they can arrange themselves in between the particles. पानी के पार्टिकल्स के बीच में, मॉलिक्यूल्स के बीच में सोडियम क्लोराइड के पार्टिकल्स आ जाएंगे, ठीक है। तो हम क्या बोल रहे हैं, when we dissolve salt in water, the particles of salt get into the spaces between particles of water. Simple बात आपको मैंने यहां पे बताई। क्या यहां तक कोई दिक्कत है आपको? हमने बोला Matter पार्टिकल का बना है, हमने बोला पार्टिकल्स के बीच में, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, पार्टिकल्स के बीच में क्या होती है? स्पेस होती है। एंड आप जब किसी चीज को डिसॉल्व करते हो पानी में, तो वो जो पार्टिकल्स हैं, सॉल्ट आपने डिसॉल्व किया, आपने शुगर डिसॉल्व किया, शुगर के पार्टिकल्स पानी के पार्टिकल के बीच बीच में आ जाएंगे।
Because वहां पर क्या है, स्पेस है। सिंपल बात आपको मैंने बताई, यहां तक कोई दिक्कत है नहीं है, ठीक है। चलो मैटर, चलो तो पहला सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा कि मैटर क्या है, पार्टिकल से बना है, पार्टिकल के बीच में स्पेस है, ठीक है। फिर क्या पूछा है, how small are these particles. हमने बोला पार्टिकल तो है लेकिन पार्टिकल कितना छोटा है, how small are these particles of matter. मतलब बेसिकली एक एटम या एक मॉलिक्यूल जिसको हम पार्टिकल ऑफ मैटर बोल रहे हैं, एटम या मॉलिक्यूल, ये कितना छोटा होगा, कितना छोटा, बहुत छोटा, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो उतना छोटा है। इसके लिए एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट यहां पे दिया हुआ है। आपने हंड्रेड एम एल पानी लिया, आपने उसके अंदर आपको दिख रहा है दो छोटे छोटे क्रिस्टल्स, दो छोटे छोटे पार्टिकल्स, हमने K M N O four, मतलब क्या, पोटेशियम परमैंगनेट। हमने क्या लिया, ध्यान से सुनिए, हमने लिया पोटेशियम पर मैंगनेट, स्पेलिंग बराबर है, परमैंगनेट, पोटेशियम परमैंगनेट। उसके छोटे छोटे दो क्रिस्टल मैंने डाले हंड्रेड एम एल पानी के अंदर और उसको मैंने मिक्स किया तो वो डिसॉल्व हो गया। आपको पूरा कलर भी दिख रहा है यहाँ पे ना, पर्पल वायलेट कलर आ गया यहाँ पे, डार्क। फिर आपने इस हंड्रेड एम एल में से ये जो आपका हंड्रेड एम एल का सॉल्यूशन बना, इसको मैं क्या बोलता हूं, सॉल्यूशन, पोटेशियम परमैंगनेट का सॉल्यूशन, उसमें से मैंने टेन एम एल लिया। क्या किया, उसमें से मैंने टेन एम एल एक टेस्ट ट्यूब में लिया और उसको मैंने फिर से पानी के अंदर डाला। फिर से मैंने हंड्रेड एम एल का एक और सॉल्यूशन बनाया, लेकिन मुझे बताओ इसको मैं डाइल्यूट सॉल्यूशन बोल सकता हूं? डाइल्यूट सॉल्यूशन क्या बोलेंगे, डाइल्यूट सॉल्यूशन। नहीं बात समझ में आई? पहले आपने सीधा पानी लिया हंड्रेड एम एल वाटर, उसमें आपने दो क्रिस्टल पोटेशियम परमैंगनेट के डिसॉल्व करे, आपको ये सॉल्यूशन नंबर वन मिला। उसमें से मैंने टेन एम एल लिया और फिर से मैंने पानी के अंदर डाल के हंड्रेड एम एल का सॉल्यूशन बनाया तो डाइल्यूट सॉल्यूशन बना, इसको मैंने बोला सॉल्यूशन नंबर टू। उसमें से फिर से मैंने दस एम एल लिया, फिर से उसके अंदर मैंने नाइंटी एम एल पानी डाला। आप समझिए बात को, इसके अंदर मैं और नाइंटी एम एल का पानी डालूं तो फिर से एक हंड्रेड एम एल का सॉल्यूशन बनेगा। इसको मैं सॉल्यूशन नंबर थ्री बोलूं, ये और ज्यादा डाइल्यूट है, मोर डाइल्यूट, ऐसे बोल सकता हूं, मोर डाइल्यूट। डाइल्यूट कब होती है कोई चीज, जिस जब आप पानी ऐड करते हो तो उस चीज को हम डाइल्यूट बोलते हैं कि वो डाइल्यूट हो रहा है, ठीक है। कहानी खत्म नहीं हुई, इसमें से भी मैंने टेन एम एल लिया, इसके अंदर और नाइंटी एम एल पानी डाला, तब जाके एक और सॉल्यूशन, सॉल्यूशन नंबर फोर बोलता हूं इसको मैं, और हंड्रेड एम एल सॉल्यूशन बना। मुझे बताओ क्या आपको कलर में चेंज दिख रहा है? ये सारी बातें मैं हटा देता हूं। ये इसको मैं अगर डार्क बोलूं, डार्क कलर था because उसके अंदर पोटेशियम परमैंगनेट के पार्टिकल ज्यादा हैं। बात समझिए, ये जो पोटेशियम परमैंगनेट हमने डाला उसके पार्टिकल्स सबसे ज्यादा सॉल्यूशन नंबर वन में है, तो उसको मैंने डार्क कलर बोला। फिर दूसरा सॉल्यूशन जो बना सॉल्यूशन नंबर टू, उसको मैं लेस डार्क बोल सकता हूं, लेस डार्क। फिर सॉल्यूशन नंबर थ्री और ज्यादा डार्कनेस कम हुई, मतलब कलर और कम हो गया। मतलब क्या हो रहा है, जैसे जैसे मैं डाइल्यूट करते जा रहा हूं पोटेशियम परमैंगनेट के पार्टिकल्स कम होते जा रहे हैं। आपको पता है ये जो दो क्रिस्टल है ना, इतना, मतलब मान लो मैंने एक ग्राम से भी कम पोटेशियम परमैंगनेट लिया, एक ग्राम से भी कम पोटेशियम परमैंगनेट हजार लीटर की टंकी होती है ना पानी की, उसमें अगर आप डालो तो भी आपको कलर दिखाई देगा। मतलब सोचो ये जो K M N O four है, K M N O four, उसके पार्टिकल्स कितने छोटे होंगे। इत्तू सा भी अगर मैं डालता हूं तो वो पूरा डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है हजार लीटर के टंकी के अंदर। मतलब इसके जो एटम है, इसके जो मॉलिक्यूल है, वो बहुत छोटे हैं, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो, उससे छोटे हैं। क्या आपको बात समझ में आ रही है? क्या बोला है? विथ एवरी डाइल्यूशन, पानी डाला ना हमने, दस एम एल लिया, नब्बे एम एल पानी डाला, फिर दस एम एल लिया, नब्बे एम एल पानी डाला, इसको बोलते हैं dilution. Though the colour becomes light, colour light होते जाता है, but it is still visible. And हमने आखिरी बात क्या बताई? This experiment shows that just a few crystals of potassium permanganate, एक ग्राम से भी कम, they can colour a large volume of water. Volume मतलब स्पेस, बहुत सारा पानी, हजार लीटर के पानी को भी हम कलर दे सकते हैं थोड़े से पोटेशियम परमैंगनेट से। तो इसका मतलब क्या समझ में आ रहा है? So we conclude that there must be millions of tiny particles in just one crystal of potassium permanganate. One crystal मतलब कितना? आपको ये दिख रहा है, जूम करके दिखाओ तो समझ में आएगा। ये दिख रहा है, ये ये इसको मैं बोलता हूं वन क्रिस्टल, और इस एक क्रिस्टल के अंदर millions of particles K M N O four के होंगे, और वही सारे पार्टिकल्स इतने सारे पानी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होंगे, तब भी उनका कलर आपको दिखाई देगा। क्या आपको बात समझ में आ रही है? ठीक है, यहां तक समझ में आया। फिर हमने क्या बोला था? The particles of matter are very small, they are small beyond our imagination. कितने स्मॉल होते हैं ये हम आगे जब हम स्ट्रक्चर ऑफ एटम पढ़ते हैं तब आपको समझ में आएगा कि कितने छोटे होते हैं पार्टिकल्स। ठीक है, उसी तरह से अगर शुगर को पानी में डिसॉल्व किया जाए तो मुझे एक बात बताना, शुगर के भी जो पार्टिकल्स हैं, अगर मैं बोलूं यहां पर वाटर के पार्टिकल्स हैं, आपको दिख रहा है ब्लू कलर के सर्कल्स बना रहा हूं, ये वाटर के पार्टिकल हैं। जब आप शुगर को डिसॉल्व करोगे तो शुगर के भी पार्टिकल्स वाटर के पार्टिकल्स के बीच में आ जाएंगे। पार्टिकल्स के बीच में क्या होती है? स्पेस होती है। एंड जब कोई चीज हम डिसॉल्व करते हैं तो उस शुगर के या सॉल्ट के पार्टिकल पानी के पार्टिकल के बीच में अरेंज हो जाते हैं। इसी तरह से होता है डिसॉल्विंग, डिसॉल्यूशन। ठीक है, उसी तरह से हम नींबू पानी बना रहे हैं। तो नींबू पानी बनाते वक्त मुझे बताओ, आपने पहले पहले लिया वाटर, वाटर में आपने डाला शुगर, शुगर में शुगर के साथ आपने डाला सॉल्ट, सॉल्ट के साथ साथ आपने डाला लेमन जूस, नींबू लिया उसको निचोड़ा, लेमन जूस आ गया। और क्या डालोगे आप? शुगर हो गया, सॉल्ट हो गया, लेमन जूस हो गया, वाटर हो गया, आपने बर्फ डाला, चलो बर्फ बर्फ तो ठीक है, आपने रॉक सॉल्ट भी डाला, आपको जरा मजा आ रहा था, संचर डाला आपने रॉक सॉल्ट। तो ये सारी चीजें ये सारी चीजें वाटर के पार्टिकल्स के बीच बीच में अरेंज हो जाएंगी, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी। मतलब ये आपका अगर एक ग्लास है, उसमें ये वाटर के पार्टिकल्स थे इस तरह से, तो ये सारी चीजें ये सारी चीजें शुगर है, फिर सॉल्ट भी ले लेंगे, चलो सॉल्ट किधर है, सॉल्ट आ गया, शुगर आ गया, लेमन जूस आ गया, कहाँ है लेमन जूस, चलो लेमन जूस भी डालो, ये लेमन जूस आ गया। तो ये सारी चीजें वाटर के पार्टिकल्स के बीच बीच में अरेंज हो जाएंगी, because particles के बीच में क्या होती है, स्पेस होती है। I hope ये बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है। चलिए, तो हमने क्या बोला, फाइनल पॉइंट हमने क्या बोला, particles of matter have spaces between them and so we can dissolve one form of matter over another. Over मतलब उसके अंदर। ये आपने यहां पे, ये आपने सॉल्ट को पानी में डाला तो सॉल्ट के पार्टिकल्स पानी के पार्टिकल के बीच बीच में अरेंज हो गए। ये हमारा पहला मुद्दा यहां पे क्लियर हुआ, particles of matter have space between them. यहां तक की सारी बात आपको I hope समझ में आ रही है, ठीक है। वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर, सिंपल भी है लेकिन मजेदार भी है, मजा आ रहा है समझने में, है ना। उसी तरह से चलो, अगरबत्ती ली और अगरबत्ती को मैंने जलाकर एक कोने में रख दिया। मेरे रूम के, मेरे घर के एक कोने में मंदिर है, वहां पर मैंने अगरबत्ती को जलाकर रखा है। थोड़ी देर में पूरे घर में मुझे उसका सुगंध आएगा, पूरे घर में। मतलब क्या होगा सर, आपको पता है अगरबत्ती को जलाओगे तो ये सारा स्मोक उसमें से बाहर आएगा और इसी स्मोक के अंदर उसकी जो सुगंध है वो इसी स्मोक के अंदर है। अच्छा, जब तक आपने अगरबत्ती जलाई नहीं थी तब आपको अगर अगरबत्ती सूंघनी है तो ऐसे करके सूंघना पड़ेगा, ऐसे, अदरवाइज आपको स्मेल नहीं आएगा। लेकिन आपने उसको जलाया, जलाने के बाद उसमें से निकला धुआं, धुएं के अंदर थी सुगंध, धुएं में क्या थी, सुगंध। और धीरे धीरे वो धुआं एयर में स्प्रेड आउट हो जाएगा। ये जो सारा का सारा धुआं है वो एयर में मिक्स हो जाएगा, स्प्रेड हो जाएगा, यस और नो। और स्प्रेड भी कैसे होगा, इवनली, इवनली। आप घर में कहीं पे भी चली जाओ आपको सुगंध आएगी। अगरबत्ती का सारा का सारा धुआं आपके रूम में स्प्रेड आउट हो गया, इवनली स्प्रेड आउट हो गया। आप कहीं पे भी, हाँ यहां से भी हाँ सुगंध आ रही है, हाँ यहां से भी सुगंध आ रही है, सब जगह से आपको अगरबत्ती की सुगंध आती है। Are you understanding? तो मुद्दा क्या है, ध्यान से सुनना। अच्छा एक और बात, अब मैंने ठंडा और गर्म पानी लिया है, ध्यान से सुनिए, मजेदार बात है। हमने ठंडा और गर्म पानी लिया है। आपको एक बात बताऊं, ध्यान से सुनना, वेरी इंपॉर्टेंट। जो भी पार्टिकल्स होते हैं ना, पानी के पार्टिकल्स है मान लो, ठीक है, ये पार्टिकल्स कॉन्स्टेंटली मूव करते रहते हैं, they are in motion, random motion, कहीं पे भी जा रहे हैं ये, ठीक है। Particles of matter are in random motion. मैं ये लिखना चाहूंगा अपने हाथों पे नहीं, यहां पे लिखना चाहूंगा particles of matter, very important, very important, are always in random motion.
ऐसा नहीं है ना किसी पार्टिकल को पता है अरे मेरे को उधर ही जाना है, नहीं, पार्टिकल्स को कुछ नहीं पता, they are moving randomly, कहीं पे भी जा रहे हैं। Particles of matter are always in random motion. मतलब पानी के अंदर भी जितने मॉलिक्यूल्स हैं, पानी के अंदर एच टू ओ के मॉलिक्यूल्स होंगे ना, they are constantly moving, आड़ा टेढ़ा, अरे इधर चला मैं उधर चला, जाने कहां मैं किधर चला, ऐसे ही चलते रहते। Particles are always in motion. हम भी मोशन में हैं, motion, restart with motion, particles भी मोशन में है। इतना बात आपको क्लियर हुआ? ऐसे ऐसे भागते रहते हैं यहां वहां यहां वहां, बावरे होकर पागल होकर भाग रहे हैं। ठीक है, दूसरी बात ध्यान से सुनना, अगर ये पार्टिकल मोशन में है, can I से इनके पास कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी? आप समझते हो ना काइनेटिक एनर्जी? कोई भी चीज जब मोशन में होती है या मूवमेंट दिखाती है, उसके पास कुछ काइनेटिक एनर्जी होती है, ऐसा हम बोलते हैं। Kinetic energy is because of motion, particle के मोशन की वजह से उसके पास काइनेटिक एनर्जी है। ठीक है, ठंडे पानी में, ठंडे पानी में मूवमेंट is slow. Simple बात समझना, ठंडे पानी में जब पानी ठंडा है, हम बोलते हैं कि पार्टिकल्स की मूवमेंट स्लो होती है, मतलब काइनेटिक एनर्जी is less. ध्यान से सुनना, very interesting, kinetic energy is less. गर्म पानी में वही जो पार्टिकल्स हैं गर्म पानी के अंदर, ये जो पार्टिकल्स गर्म पानी के अंदर they are moving very fast. गर्म पानी के अंदर इनकी जो मूवमेंट है वो ज्यादा फास्ट है, मूवमेंट is fast. तो हम क्या बोलेंगे? Kinetic energy is more. तो एकदम बेसिक लेवल पे आपको बता रहा हूं, जब आप किसी चीज को गर्म करते हो, फॉर एग्जांपल आप पानी को गर्म कर रहे हो, तो वो गर्मी क्या है, वो हीट क्या है, वो हीट क्या है जो हम एक्सपीरियंस करते हैं? वो हीट पार्टिकल्स की मूवमेंट है, पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी है। पार्टिकल्स जितने तेज मूव कर रहे हैं आपको वो चीज गर्म लगेगी, और पार्टिकल्स जितने धीरे धीरे मूव कर रहे हैं वो चीज आपको ठंडी लगेगी। ठीक है, तो हीट क्या होती है? It is the kinetic energy of particles of matter. गर्म हवा आ रही है मतलब क्या, पार्टिकल्स तेज मूव कर रहे थे, ठंडी हवा आ रही है, पार्टिकल्स धीरे धीरे मूव कर रहे हैं। Are you understanding? Heat क्या है? It is the kinetic energy of particles. आप गर्म करते हो, काइनेटिक एनर्जी बढ़ाते हो, पार्टिकल्स की मूवमेंट फास्ट हो जाती है, आपको गर्मी फील होती है। आपको ये बात एकदम क्लियर समझ में आई। अब इसका प्रैक्टिकल एक्सप्लेनेशन, प्रैक्टिकल, आपने इंक क्या लिया, आपने इंक लिया और आपने ठंडे पानी में डाला तो आपको वो दिखेगा कि धीरे धीरे मिक्स हो रहा है। आपने वही इंक गर्म पानी में डाली तो आपके दिखेगा कि वो फटाफट मिक्स हो रही है। फटाफट क्यों मिक्स हो रही है? Because यहां पर particles particles are moving fast. क्या आपको ये बात समझ में आ रही है?
यहां पर ये जो कोल्ड पानी है इसमें भी इंक पूरी तरह से मिक्स हो जाएगी, इंक जो है वो पूरी तरह से मिक्स हो जाएगी, लेकिन टाइम लगेगा, टाइम लगेगा। क्यों टाइम लगेगा? Because particles की मूवमेंट स्लो है। और यहां पर आपको दिख रहा है इंक ऑलमोस्ट मिक्स हो गई, आपने डालते ही वो आपको घुलते हुए दिख रही थी। फिर से देखिए आप, फिर से आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा। ठंडे पानी में डाला, इंक मिक्स होगी लेकिन टाइम लगेगा, धीरे धीरे मिक्स होगी। गर्म पानी में डालते ही आपको मूवमेंट दिख रही है, फटाफट मिक्स हो रहा है। क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? Because यहां पे पार्टिकल्स क्या है, they are moving very fast, because यहां पे काइनेटिक एनर्जी पार्टिकल की ज्यादा है, मतलब यहां पर हीट ज्यादा है। एकदम बेसिक लेवल पे आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर रहा हूं डिटेल में, ध्यान से समझिएगा। ये क्लियर हुआ पॉइंट? एकदम क्लियर हो गया। अब देखो हमने क्या बोला, एक एक पॉइंट फटाफट समझिए। कहां गया मेरा पेन? पेन दिख रहा है किसी को मेरा? Particles of matter are continuously moving, ये हमने बोला। They are always in motion, they possess what we call kinetic energy, because they are moving, उनके पास क्या है, काइनेटिक एनर्जी है। With increase in temperature the kinetic energy of the particle also increase, मतलब उनकी मूवमेंट ज्यादा तेज हो जाएगी। आप उसको गर्म करोगे ये फटाफट मूव करने लगेंगे। एंड अभी आपको दिख रहा है ये लोग रैंडम मोशन में है। इस मोशन का एक नाम भी है, इसको बोला जाता है ब्राउनियन मोशन। क्या बोलते हैं? Brownian motion. The random movement of particles of matter is called Brownian motion. I hope I am being very clear with this. मजेदार टॉपिक है। एंड अब last point, particles of matter intermix on their own with each other. धुआं जो था, आपने अगरबत्ती का धुआं देखा, वो धुआं धीरे धीरे पूरे एयर के साथ मिक्स हो गया। मतलब particles of matter intermix on their own. आपने इंक पानी में डाली, इंक भी धीरे धीरे पूरी पानी के साथ मिक्स हो गई। आपने शुगर भी डाला, शुगर को आप मिक्स नहीं करोगे ना, फिर भी वो खुद ना खुद डिसॉल्व हो जाएगा। Particles of matter आपस में घुल मिल जाते हैं। इस तरीके से आपको दिख रहा है। आपको एक सिंपल एग्जांपल दे रहा हूं। मान लो यहां पे एयर थी ऑरेंज कलर की और यहां पे स्मोक था ब्लैक कलर का। एयर थी और स्मोक था, पार्टिकल्स are moving randomly, तो एक पॉइंट ऐसा आएगा कि ये लोग ऑब्वियसली आपस में पूरी तरह से घुल मिल जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। They do so by getting into the spaces between the particle. ये भी हमने बोला, पार्टिकल्स के बीच में स्पेस होती है एंड एक टाइप पे टाइप के पार्टिकल दूसरे टाइप के पार्टिकल के बीच में मिक्स हो जाते हैं by getting into the spaces between the particle. Particle के बीच के जो स्पेस होती है वहां पे घुस जाते हैं। इसको हम बोलते हैं diffusion. इसको हम क्या बोलते हैं? Diffusion.
कोई भी एग्जाम्पल लो आप diffusion का, अगरबत्ती लगाई, धुआं धुआं निकल रहा था, वो एयर में क्या हुआ, डिफ्यूज हुआ, उसको क्या बोलते हैं हम, डिफ्यूज होना। आपने इंक को पानी में डाला, इंक भी पानी के साथ घुल मिल गई, इसको बोलते हैं डिफ्यूज होना। आपने सॉल्ट को भी, सॉल्ट पानी में डाला, आपने उसको मिक्स नहीं किया, छोड़ दिया, अपने आप वो सॉल्ट पानी के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, उसके पार्टिकल्स डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, इसको भी हम क्या बोलेंगे, diffusion. आपको बात समझ में आ रही है? आपने शुगर डाला, आपने लेमन जूस डाला, फॉर एग्जाम्पल लेमन जूस, पानी के अंदर आपने थोड़ा सा नींबू निचोड़ा, तो नींबू का जो रस है वो भी पानी के अंदर घुल मिल जाएगा, इसको भी क्या बोलूंगा, diffusion. इन सब के जो पार्टिकल्स हैं वो पानी के पार्टिकल्स के बीच में अरेंज हो जाएंगे। I hope this point is super clear. Mixing of matter, एक तरीके से Matter का इंटरमिक्स होना, इंटरमिक्स मतलब आपस में घुल मिल जाना, इसको ही हम बोलते हैं diffusion. एंड diffusion खुद से होता है, इसमें हमें कोई एनर्जी लगानी पड़ती है नहीं, अपने आप होता है। इसको हम एक पैसिव प्रोसेस बोलते हैं। पैसिव, पैसिव मतलब हमें कोई एनर्जी नहीं लगानी है, आपने सिर्फ अगरबत्ती छोड़ दी, अपने आप वो सारे पार्टिकल एयर में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। It is a passive process, ठीक है। It happens on its own because of random motion. Because हमने क्या बोला, पार्टिकल जो है वो कौन से मोशन में है, random. Because of random motion they will distribute, इसको ही बोलते हैं diffusion. I hope एकदम क्लियर हो गया है पॉइंट, कोई दिक्कत नहीं है। अगली बात क्या बताई है, बहुत ही प्यारी बात बताई है, particles of matter attract each other. मतलब क्या, particles of matter attract each other मतलब क्या, ये लोखंड का खिल्ला ले लिया, लोखंड क्या होता है, एफई, एफई आयन, तो आयन का एक पार्टिकल होगा, एक एटम होगा फॉर एग्जांपल, वैसा ही एक और आयन का एटम होगा, वैसा ही एक और आयन का एटम होगा, वैसा ही एक और आयन का एटम होगा, वैसा ही एक और होगा। तो ये सारे एटम्स या पार्टिकल्स एक दूसरे को चिपक के बैठे हैं। यस और नो? इतना बड़ा खिल्ला है तो उसके अंदर सारे पार्टिकल्स आपस में चिपक के बैठे हुए हैं, मतलब वो एक दूसरे को पकड़ के रख रहे हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं। उसी तरीके से आपने एक चौक लिया, चौक, चौक, चौक के अंदर भी चौक क्या होता है, चौक क्या होता है, calcium carbonate, C A C O three. इसके भी पार्टिकल्स चौक के अंदर हैं जो एक दूसरे को पकड़ के रखते हैं, तब जाके चौक का जो शेप है वो आपको प्रॉपरली दिखाई देता है, because ये कैल्शियम कार्बोनेट के पार्टिकल्स एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, एक दूसरे को पकड़ के रख रहे हैं। उसी तरह आपने एक रबर बैंड ले ली, रबर बैंड, रबर बैंड भी सॉलिड है, उसके अंदर भी रबर के पार्टिकल्स होंगे जो एक दूसरे को पकड़ के रख रहे हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। लेकिन चलो हमने क्या किया, we will try to break them by hammering, cutting और स्ट्रेचिंग। आपके पास तीन एग्जाम्पल है, लोखंड है, चौक है और रबर है। इन तीनों को आप हैमर से मारो, हथौड़े से मारो, तो मेटल जो है, ये जो आयरन का नेल है, उसको आप हथौड़े से मारोगे मारोगे मारोगे, शायद वो थोड़ा चपटा हो जाएगा, लेकिन क्या वो टूट जाएगा? क्या उसके पार्टिकल्स सेपरेट हो जाएंगे? नहीं। लोखंड ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, चपटा होगा, मार मार के चपटा हो गया, लेकिन क्या उसके पार्टिकल्स बिखर जाएंगे? क्या लोखंड की पाउडर हो जाएगी? नहीं होगी, because iron के जो एटम है, जो पार्टिकल है, एक दूसरे को टाइटली पकड़ के रखते हैं, टाइटली अट्रैक्ट करते हैं, उनके बीच का जो फोर्स है वो स्ट्रांग है। इसको मैं क्या बोलता हूं? इसको मैं बोलता हूं inter molecular molecular force, intermolecular या फिर इंटर एटमिक फोर्स भी आप बोल सकते हो। इंटर मतलब क्या? दो दो पार्टिकल के बीच का जो फोर्स है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, उसको मैं इंटरमॉलिक्यूलर या इंटर एटमिक फोर्स बोलता हूं। आपको पता है वाटर के भी दो मॉलिक्यूल एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, उनके बीच में भी कुछ फोर्स है अट्रैक्शन का, इसको मैं क्या बोलूंगा? Intermolecular force. दो मॉलिक्यूल के बीच का force, attractive force, intermolecular force. तो लोखंड के अंदर वो फोर्स बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, क्या आप ये बात मानते हो? लोखंड पाउडर में कन्वर्ट होगा? नहीं होगा। आपने उसी तरह चौक को चौक को अगर आपने हथौड़े से मारा, आपने उसको काटा, चाकू से काट काटने की कोशिश करी, तो वो टूट भी जाएगा। आप हथौड़े से मारोगे उसकी पाउडर भी हो जाएगी, चाकू से भी कट जाएगा। मतलब इसके अंदर जो फोर्स है, इसके अंदर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो वीक है। कैसा है? ये वीक रहेगा। लोखंड के अंदर बहुत ज्यादा स्ट्रांग है फोर्स, चौक के अंदर वीक है, आपने मारा टूट गया। उसी तरह रबर बैंड, उसको आप हथौड़े से मारोगे तो नहीं टूटेगा, हथौड़े से जितना मारो नहीं टूटेगा, आप उसको काटोगे तो कट जाएगी। आप उसको स्ट्रेच भी करोगे, एक लेवल तक आप उसको स्ट्रेच कर सकते हो, एक लेवल तक आप उसको स्ट्रेच कर सकते हो, उसके उससे ज्यादा आपने खींच दिया तो टूट जाएगा। तो मतलब इनके अंदर भी फोर्स तो है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन प्रेजेंट है, लेकिन उसकी भी एक लिमिट है। हथौड़े से मार मार के भी एक पॉइंट पे वो टूट सकता है, चपटा होके फट सकता है। Are you understanding? तो अलग अलग Matter में ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो अलग होता है, ठीक है। Particles of matter particles of matter have force acting between them, जिसको हमने क्या बोला? Intermolecular force. क्या बोला? Intermolecular force. क्या बोला? Intermolecular force. This force keeps the particles together, चिपका के रखता है पार्टिकल को। The strength of this force, strength of this force of attraction varies from one kind of matter to another.
अलग अलग होता है। लोखंड में अलग रहेगा, लोखंड में बहुत स्ट्रांग रहेगा, चौक में वीक रहेगा, रबर में भी वीक रहेगा, लेकिन उतना वीक नहीं है, चौक जितना वीक नहीं है। चौक को तो आप हाथ से भी ऐसे करोगे तो टूट जाएगा, पाउडर हो जाएगी, लेकिन रबर बैंड को आपको खींचना पड़ेगा, आपको उसको काटना पड़ेगा, आपको उसको बहुत तेज हथौड़े से मारना पड़ेगा, तब जाके वो टूटेगा। तो अलग अलग Matter में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अलग होता है। Are you understanding? बहुत सिंपल है। पानी के अंदर आप हाथ डालो, पानी को आप ऐसा मारो, ऐसा काटने का कोशिश करो, क्या वो कटेगा? नहीं कटेगा, वापस आके चिपक जाएगा। यस और नो? आपको बातें समझ में आ रही हैं? फिर क्या बोला है? There are various states of matter. हमने देखा matter around us exist in three different states. Solid होता है, लिक्विड होता है, गैस भी होता है, प्लाज्मा भी होता है। लेकिन प्लाज्मा पे अभी हम नहीं जाएंगे, हम अभी तीन स्टेट्स, वैसे ना और भी स्टेट्स होते हैं, और भी तरह के स्टेट्स होते हैं, लेकिन हम नाइन्थ के लेवल पे तीन स्टेट पकड़ रहे हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस। ठीक है, solid, liquid, gas. Solid state की बात करें, चलिए पहले सॉलिड स्टेट शुरू करने के पहले मैं थोड़ा लिक्विड स्टेट ले लेता हूं। क्या बोला है? आपके सामने कुछ एग्जाम्पल्स रखे हैं। आपके सामने एक पेन है, एक बुक है, काफी बुक्स हैं, नीडल है, एक लकड़ी है, ठीक है, वुड, वुड का स्टिक है, वुडन स्टिक, ऐसा बोल सकता हूं इसको, वुडन स्टिक। ये सारे आपके सॉलिड एग्जाम्पल्स हैं। मुझे बताओ, all these are examples of solid, they all have a definite shape. Pen का जो शेप है, इसको आप कितना भी दबाओगे, ऐसा ऐसा दबाएगा, क्या इसका शेप चेंज हो रहा है? नहीं, इसके पास एक प्रॉपर शेप है, है ना। It has distinct boundaries. Boundaries मतलब क्या? आपने ये सॉलिड ले लिया, इसको आपने पहले तो दबाने की कोशिश करी, दब नहीं रहा है, इसका शेप चेंज नहीं हो रहा है, और इसके पास प्रॉपर एक बाउंड्री है जिसको आप फील कर सकते हो। बाउंड्री है ना, इसका एक सरफेस है, इसको हम बाउंड्री बोलते हैं। And fixed volume, fixed volume मतलब ये बॉटल इतनी स्पेस ऑक्यूपाई करती है, इतनी ही स्पेस ऑक्यूपाई करेगी। इसको मैं दबाकर इसकी स्पेस छोटी कर सकता हूं, नहीं कर सकता। इसके पास एक प्रॉपर शेप है, प्रॉपर सरफेस है, बाउंड्री है, एंड एक फिक्स्ड स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, मतलब फिक्स्ड वॉल्यूम है, ठीक है। And they have negligible compressibility, इसको आप दबाकर कंप्रेस नहीं कर सकते, टूट जाएगी, टूट जाएगी, लेकिन कंप्रेस होगी क्या? इसको दबा दबा के इसकी साइज छोटी कर सकते हो क्या आप? नहीं कर सकते, कंप्रेसिबल नहीं है। इसको दबाने जाओगे टूट जाएगा, चूरा हो जाएगा, लेकिन दबेगा नहीं, कंप्रेस होगा, छोटा होगा नहीं, इतनी ही स्पेस ऑक्यूपाई करेगा। Are you understanding? क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? ओके। उसी तरह से एक और आपके टेक्स्ट बुक में क्या लिखा है, मान लो आपने पेन ले लिया और आपने एक बुक ले लिया, बुक और पेन को आप साथ में दबाने की कोशिश करो, क्या वो घुल मिल जाएंगे? क्या वो मिक्स हो जाएंगे एक दूसरे में? नहीं होंगे। सॉलिड्स आपस में डिफ्यूज होते नहीं है। पेन आपने इंक को पानी में डाला तो वो डिफ्यूज हो गया, मिक्स हो गया। पेन को आप बुक में डालोगे, क्या वो पेन बुक के अंदर घुस जाएगी, डिफ्यूज हो जाएगी? नहीं, सॉलिड आपस में डिफ्यूज होते नहीं है, आपस में दबाकर उनको कंप्रेस नहीं किया जा सकता। ये कुछ बातें सॉलिड के बारे में इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, solids have a tendency to maintain their shape when subjected to outside force. आपने बॉटल को दबाने की कोशिश करी लेकिन बॉटल दबने वाली नहीं है। They will maintain their shape, bottle अपना शेप मेंटेन करेगी even when subjected to outside force. बाहर से दबाव पड़ने पर भी वो अपना शेप मेंटेन करेगी। Solid may break under force but it is difficult to change their shape, they are called as rigid. ये पेन को भी आप दबाने की कोशिश करो कोशिश करो, दबने वाली नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा दबा दिया तो ये टूट जाएगी। आप इसको हथौड़े से मारने लगोगे तो टूट जाएगी, लेकिन उसका शेप चेंज करना मुश्किल है। इसको हम क्या बोलते हैं? रिजिड बोलते हैं। इसको मार मार के इसका मैं एक शीट बना सकता हूं क्या? फ्लैट कर सकता हूं? नहीं, चूरा चूरा हो जाएगा। दूसरा कोई एग्जाम्पल ले लो। फॉर एग्जाम्पल, घर पे आपके खड़ी साखर सुना है? खड़ी शक्कर मतलब शुगर के बड़े बड़े क्रिस्टल होते हैं, उसको भी आप दबाने की कोशिश करो तो दबने वाला नहीं है, लेकिन आप उसको जितना मारोगे मारोगे तो वो चूरा हो जाएगा, उसकी पाउडर हो जाएगी इस तरह से, ठीक है। सो सॉलिड्स में ब्रेक अंडर the force, आप अगर सॉलिड पे फोर्स लगाओगे तो वो टूट जाएगा, लेकिन उसका शेप चेंज नहीं होता, इजीली चेंज नहीं होता। हम उनको क्या बोलते हैं? रिजिड बोलते हैं। एंड इस तरीके से आप देख सकते हो सॉलिड के अंदर जो पार्टिकल्स हैं they are very closely packed. हम क्या बोलते हैं? They are closely packed, आपस में जुड़े हुए हैं, चिपके हुए हैं, उनके बीच में ज्यादा स्पेसेस नहीं है। And that is why solids क्या है, आपस में डिफ्यूज नहीं होते। लिक्विड में लिक्विड डिफ्यूज हो जाएगा। अच्छा, आप किसी सॉलिड को लिक्विड में डालोगे तो भी वो डिफ्यूज हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। सॉल्ट को आपने पानी में डाला, शुगर को पानी में डाला, गैस भी गैस में डिफ्यूज हो जाएगी। जो हमारी अगरबत्ती थी उसका जो धुआं था वो डिफ्यूज हो गया। Are you understanding? लेकिन solids are closely packed, particles चिपके हुए हैं, ये लोग आपस में डिफ्यूज होते नहीं है, इनको आप दबाकर कंप्रेस नहीं कर सकते, इनको आप इजीली, इनका शेप भी आप चेंज नहीं कर सकते, ज्यादा फोर्स लगाओगे तो टूट जाएगा। ठीक, चलिए कंसिडर the following, दो तीन एग्जांपल दिए हैं। What about a rubber band, can it change its shape on stretching? हाँ, आप एक रबर बैंड को स्ट्रेच करते हो तो उसका शेप चेंज हो गया, फिर आप बोलोगे सर शेप कैसा चेंज हुआ? देखो ये रबर की, रबर जो होता है उसकी एक स्पेशल प्रॉपर्टी है कि वो फ्लेक्सिबल है, लेकिन जैसे ही आप फोर्स को हटाते हो वो वापस अपने ओरिजिनल शेप में आ जाता है, पहली बात। एंड अगर आप बहुत फोर्स लगा दोगे, कितना स्ट्रेच करोगे, एक लिमिट है ना स्ट्रेच करने का। सॉलिड्स स्ट्रेच होते हैं लेकिन एक लिमिट तक होते हैं, बाद में वो टूट जाएगा। Yes it is a solid, is it a solid? Yes.
फ्लेक्सिबल है, एक लिमिट तक इलास्टिक है, इसको मैं क्या बोलूंगा? इलास्टिक, लेकिन एक लिमिट तक है, और खींचो टूट जाएगी, तो it is a solid. ठीक है। What about sugar and salt? When kept in different jars they take the shape of the jar. अभी आपने शुगर को एक बर्तन में या फिर जो भी बाटली है कांच की, उस उसके अंदर आपने शुगर को भरा है। इसी तरह से अगर आपने एक दूसरा कोई डब्बा ले लिया, उसमें आपने शुगर को भर दिया, तो आप बोलोगे सर शुगर को आप जिस भी डब्बे में डालते हो उस डब्बे का शेप शुगर ले लेता है। लेकिन मेरे भाई शुगर का जो इंडिविजुअल क्रिस्टल है, शुगर का जो इंडिविजुअल क्रिस्टल है, क्या उनका शेप चेंज हो रहा है? नहीं रे बाबा। आपने एक किलो शुगर लिया, वन के जी शुगर, उसको आपने पहले कांच के बॉटल में डाला, बाद में उसको आपने एक बर्तन में डाला, बाद में आपने उसको दूसरे किसी प्लास्टिक के बॉटल में भर दिया। तो जिस जिस बॉटल में डालोगे उस बॉटल के अंदर शुगर जाएगा, लेकिन शुगर के जो क्रिस्टल हैं, शुगर के जो क्रिस्टल हैं, एक एक जो दाना है, क्या उसका शेप चेंज हो रहा है? नहीं हो रहा है ना, वो दाना तो एज it is है ना। तो yes it is a solid. कैसा सवाल है यार ये, कोई कॉमन सेंस ही नहीं है सवाल में। ऑफ कोर्स सॉलिड है, क्रिस्टल का शेप चेंज थोड़ी हो रहा है। उसी तरह से what about sponge, sponge ले लिया, is it a solid yet we are able to compress, उसको हमने दबा दिया तो कैसा सॉलिड है? अरे बाबा उसके अंदर मुझे बताओ पोर्स होते हैं, पोर्स मतलब छोटे छोटे छेद होते हैं जिसके अंदर एयर भरा हुआ है, एयर is trapped. ये जो छोटे छोटे पोर्स हैं उसके अंदर हवा है, आप उसको दबाओगे तो हवा बाहर आती है बस, तो सॉलिड ही है बाबा, yes it is a solid, लेकिन पोरस सॉलिड है। इसको मैं क्या बोलूंगा? पोरस। पोरस मतलब क्या? छेद होते हैं जिसके अंदर हवा है, तो थोड़ा, अभी अब मैं पाव खा रहा हूं, ब्रेड खा रहा हूं, ब्रेड ब्रेड को भी दबा सकता है क्या उसके अंदर? वो सॉलिड नहीं है क्या? सॉलिड है, सॉलिड है, लेकिन अंदर हवा है, मॉइस्चर है, इस, इसलिए वो आपको कंप्रेसिबल लगता है, लेकिन है तो सॉलिड ही। ठीक है, फिर क्या बोला है? लिक्विड स्टेट की बात करते हैं, चलिए आ जाइए। लिक्विड स्टेट में क्या बोला है? मैंने एक लीटर दूध लिया, क्या लिया? एक लीटर दूध, एक लीटर दूध अमूल का, उसको मैंने पहले एक बॉटल में डाला तो दूध ने बॉटल का शेप ले लिया, हाँ। उसको मैंने एक जग में डाला तो दूध ने जग का शेप ले लिया, हाँ। लेकिन इसके अंदर भी एक लीटर था, इधर भी एक लीटर है, इधर भी एक लीटर है। लीटर क्या होता है पता है? लीटर वॉल्यूम होता है, वॉल्यूम मतलब the space it occupies. तो जो पैकेट था उसके अंदर भी वो एक लीटर का स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा था। एक लीटर क्या होता है? थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, क्यूब है ना वॉल्यूम। तो वो बॉटल के अंदर भी थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब जगह ऑक्यूपाई कर रहा है, बाटली में भी कर रहा है, जग में भी कर रहा है। तो भले उसका शेप चेंज हो रहा है, पहले वो पैकेट में था तो उसका शेप अलग था, वो बॉटल में गया वो जग में गया, शेप चेंज हुआ, शेप ऑफ the container आ गया, लेकिन उसकी जो स्पेस थी occupied thousand centimetre cube, one litre, वो चेंज नहीं होती। वही दूध आप बहा दो रास्ते पे, गिर गया नीचे, स्पिल हो गया, तो फ्लैट हो जाएगा, लेकिन स्पेस अभी भी उतनी ऑक्यूपाई करेगा वन लीटर की, ठीक है। Liquids have no fixed shape, ठीक है, शेप फिक्स नहीं होता, but have a fixed volume, मतलब जो स्पेस वो ऑक्यूपाई करते हैं वो उतनी स्पेस ऑक्यूपाई करेंगे, वॉल्यूम फिक्स है, शेप फिक्स नहीं है। They take up the shape of the container in which they are kept. Container का शेप वो ले लेंगे। यहां पे वो जग में था, फिर आपने उसको ग्लास में डाला तो शेप चेंज होगा, लेकिन जगह उतनी ही रोकेंगे, volume is fixed. Liquid liquid क्या होते हैं? फ्लो होते हैं and change shape, so they are not rigid but they can be called as fluid. इनको क्या बोलते हैं? फ्लूइड। सॉलिड होते हैं रिजिड, लिक्विड होते हैं फ्लूइड। गैस भी फ्लूइड होती है, गैस को भी हम फ्लूइड मानते हैं because वो भी फ्लो करती है। लिक्विड क्या करते हैं? Liquid can flow, so they are called as fluid. बहते हैं, इनको बोलेंगे फ्लूइड, ठीक। अच्छा, अब मुझे बताओ, मैंने अगर एक सॉलिड को, ठीक है, सॉलिड को पानी में डाला तो वो डिफ्यूज होगा, उसके पार्टिकल्स डिफ्यूज हो जाएंगे, स्प्रेड हो जाएंगे, यस। अगर मैं इंक थी ना, इंक, इंक क्या होता है? लिक्विड। मैंने लिक्विड को पानी में डाला तो उसके पार्टिकल्स भी डिफ्यूज होते हैं, come on, yes और no, they also diffuse. लेकिन जल्दी कौन डिफ्यूज होगा? सॉलिड इन लिक्विड जल्दी होगा, ये फास्ट होगा या ये फास्ट होगा? जाहिर सी बात है, जब आप एक लिक्विड को लिक्विड में डालते हो तो जो diffusion है वो फास्ट होता है, because liquid के जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में स्पेस ज्यादा होती है, तो उनका घुल मिल पाना फास्ट है। एंड दूसरी बात, लिक्विड के जो पार्टिकल हैं, किसके? लिक्विड के जो पार्टिकल्स हैं they are freely moving, वो एकदम टाइटली चिपके हुए नहीं हैं। सॉलिड के जो पार्टिकल होते हैं, मुझे एक बात बताइए, सॉलिड के जो पार्टिकल हैं they are tightly packed, yes और no, they are tightly packed. तो यहां पर diffusion कैसा रहेगा? स्लो रहेगा, धीरे धीरे करके वो सॉलिड के पार्टिकल्स निकलेंगे, पानी के पार्टिकल्स के बीच में बीच बीच में जाएंगे, टाइम लगेगा, diffusion स्लो रहेगा। लेकिन लिक्विड के पार्टिकल्स कैसे हैं? They are already freely moving, वो लोग फ्रीली मूव कर पा रहे हैं तो diffusion फास्ट होगा। लिक्विड का लिक्विड में diffusion फास्ट होता है, ठीक है। इतना तो बात आपको समझ में आ गया। एक और बात यहां पे बताना चाहूंगा, सॉलिड लिक्विड में डिफ्यूज होते हैं, लिक्विड लिक्विड में डिफ्यूज होते हैं, उसी तरह गैस भी, गैसेस फ्रॉम the atmosphere, उसी तरह gases from the atmosphere diffuse and dissolve in water. मतलब क्या, ये पानी है, ये पानी है, और मान लो यहां पे ऑक्सीजन है हवा में, ये एयर है, वहां पे सी ओ टू भी होगा, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन भी होगा, हाँ, बहुत सारी गैसेस होती हैं एयर में। ये जो गैस के भी मॉलिक्यूल्स हैं ना, ध्यान से सुनिए, ये जो गैस के भी मॉलिक्यूल्स हैं या पार्टिकल बोलो आप, ये पार्टिकल्स भी पानी के अंदर डिफ्यूज होते हैं, डिसॉल्व होते हैं। Are you understanding? ये पार्टिकल्स, एयर के जो पार्टिकल्स हैं, गैस के, ऑक्सीजन के, कार्बन डाइऑक्साइड के, नाइट्रोजन के, ये भी पार्टिकल्स पानी में डिसॉल्व होते हैं, डिफ्यूज होते हैं, मिक्स होते हैं। ठीक है, oxygen and carbon dioxide they are essential for the survival of aquatic animal and plant. आपको पता है पानी में मछलियां होती हैं, इन मछलियों को ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, एंड पानी के अंदर जो प्लांट्स हैं, प्लांट्स उनको कार्बन डाइऑक्साइड की रिक्वायरमेंट है। तो ये ऑक्सीजन, ये कार्बन डाइऑक्साइड कहां से आता है? एटमॉस्फेयर से आता है। एटमॉस्फेयर में जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड है वही पानी के अंदर डिसॉल्व होता है, डिफ्यूज होता है। Are you understanding? Aquatic animals can breathe under water due to the presence of dissolved oxygen. And जो प्लांट्स हैं उनको भी कार्बन डाइऑक्साइड मिल पाता है। फोटोसिंथेसिस करना है, कार्बन डाइऑक्साइड तो लगेगा ना, यस, ठीक है। एंड एक आखिरी बात जो मैंने आपको बताई, the rate of diffusion of liquid is higher than that of solid. आप सॉलिड को पानी में डालोगे उसको डिफ्यूज होने टाइम लगेगा, आप एक लिक्विड को आप लिक्विड को पानी में डालोगे वो फटाफट डिफ्यूज हो, हो जाएगा। क्यों? This is due to the fact that in liquid state particles move freely and have greater space between each other as compared to particles in the solid state. Solid state के पार्टिकल टाइटली चिपके हुए हैं, उनको डिफ्यूज होने टाइम लगेगा, एंड लिक्विड जो है वो इजीली डिफ्यूज हो जाएगा। सिंपल बात है, यहां तक आपको पूरी बात समझ में आई। एंड गैशियस स्टेट की बात करें, very interesting, we observe that gases are highly compressible as compared to solid और लिक्विड। आपको मैंने आपको बताया सॉलिड को हम कंप्रेस नहीं कर सकते, दबा नहीं सकते, हमने उनको रिजिड बोला, रिजिड। पानी का भी या फिर किसी लिक्विड का भी जो वॉल्यूम होता है, वॉल्यूम वो कैसा है? फिक्स्ड है, फिक्स्ड होता है। वॉल्यूम कैसा होता है? फिक्स्ड होता है, मतलब उसको आप दबा नहीं सकते, लेकिन आप थोड़ा दबा सकते हो। सॉलिड are rigid, उनकी जो कंप्रेसिबिलिटी है वो बहुत कम है, उनको दबाना, उनकी साइज कम करना बहुत मुश्किल है, नहीं होता है। लिक्विड को आप थोड़ा दबा सकते हो, उनका जो कंप्रेशन कंप्रेसिबिलिटी है, जिसको हम शब्द क्या है? कॉम्प्रेसिबिलिटी। कंप्रेसिबिलिटी, लिक्विड की कंप्रेसिबिलिटी बहुत कम है, लेकिन थोड़ा दबाया जा सकता है। लेकिन गैस को देखो, यहां देखिए, ये गैस है, गैस के पार्टिकल्स बहुत दूर दूर हैं, आपको दिख रहे हैं, उनके बीच में बहुत सारी स्पेस है, तो उनको अगर दबाया जाए, प्रेशर दिया जाए, तो क्या हम गैस के मॉलिक्यूल्स को नजदीक ला सकते हैं? इनको हम कंप्रेस करके कंप्रेस करके हम उनका स्टेट चेंज कर सकते हैं, उनको हम लिक्विड बना सकते हैं। Are you understanding? उसी तरह से यहां पर आप देखो, ये लिक्विड है, लिक्विड उसको ज्यादा कंप्रेस किया जा सकता नहीं है, थोड़ा किया जा सकता है लेकिन बहुत कंप्रेस नहीं होता। गैसेस को आप हाईली कंप्रेस कर सकते हो, because gas के जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में बहुत सारी स्पेस है, उनको आप दबाकर नजदीक ला सकते हो। ठीक है, यही चीज the liquefied L P G आता है घर पे, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, उसके अंदर भी गैस होती है, लेकिन उस गैस को कंप्रेस करके लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं। इसके अंदर एक्चुअली क्या होता है? लिक्विड होता है। किसका लिक्विड होता है? प्रोपेन हो सकता है, ब्यूटेन हो सकता है। तो ये सारे गैसेस को दबा के उनको लिक्विड में कन्वर्ट करते हैं, एंड बाद में जब आप गैस को चालू करते हो तो इमीडिएटली वो जो लिक्विड है वो कन्वर्ट होकर गैस में बाहर आता है। ठीक है, जैसे आपने गैस को चलाया तो लिक्विड क्या होगा, लिक्विड के ऊपर का प्रेशर हट गया, उसके ऊपर का जो दबाव था वो हट गया, तो फट से वो लिक्विड से वापस गैस में कन्वर्ट होकर बाहर आएगा। Are you understanding? दूसरी बात, the oxygen which is supplied to hospital, oxygen को भी दबाकर कंप्रेस करके लिक्विड फॉर्म में, ये जो सिलेंडर है इसके अंदर क्या होता है, लिक्विड ऑक्सीजन होता है, लेकिन जैसे ही आप उसका वाल्व ओपन करते हो ऑक्सीजन के ऊपर का दबाव निकल जाएगा, लिक्विड से फिर से वो गैस में कन्वर्ट होकर आप उसको इनहेल कर पाओगे। Are you understanding? And compressed natural gas, it is also used as a fuel in vehicles, C N G. तो ये सी एन जी की जो टंकी होती है इसके अंदर भी लिक्विड भरा जाता है, लिक्विड। और नेचुरल गैस के अंदर सबसे ज्यादा क्या होता है, मीथेन होता है, मीथेन। तो मीथेन को दबाकर, नेचुरल गैस को दबा करके लिक्विड फॉर्म में भरा जाता है, लेकिन जैसे वो यूज होगा गैस के फॉर्म में यूज होगा। मतलब जब आप उसको यूज करोगे, जब इस लिक्विड को आप इंजन वगैरह में डालोगे तो वो कन्वर्ट हो जाएगा, लिक्विड से फिर से गैस में कन्वर्ट हो जाएगा एंड फिर जलेगा। Are you understanding? I hope ये कुछ बातें हैं जो आपको समझ में आ रही हैं। एक और बात, the smell of hot cooked food reaches us in seconds. खाना भी बन रहा है, अगरबत्ती की भी हमने बात की, अगरबत्ती जलाई थी, पूरे घर में उसका सुगंध आने लगा। खाना अगर बन रहा है तो घर में एंटर करते ही हाँ आज तो दाल ढोकली बनी है, ऐसा सुगंध आ जाता है ना हमें। तो वो जो सुगंध है वो भी जो पार्टिकल्स हैं खाने के, फूड के, वो पार्टिकल्स भी हवा में डिफ्यूज हो जाते हैं, तब जाके मैं हाँ आज पाव भाजी बनी है, सुगंध आती है ना वो।
Due to the high speed of particles and large space between them, gases show the property of diffusing very fast into other gases. तो जो भी सुगंध है, जो भी धुआं है, वो फट से डिफ्यूज हो जाएगा, because gas के पार्टिकल्स बहुत तेज मूव करते हैं। गैस के जो पार्टिकल्स हैं उनकी मूवमेंट बहुत फास्ट होती है। Are you understanding? And वो लोग फटाफट आपस में डिफ्यूज हो जाएंगे because उनके पार्टिकल के बीच में भी बहुत सारी स्पेस होती है। ठीक है, यहां पर आपको स्पेस दिख रही है, यहां पर आपको मूवमेंट भी दिख रही है पार्टिकल्स की। In the gaseous state the particles move about randomly at high speed. Due to this random movement, the particles hit each other and also the walls of the container. अब बहुत ही मजेदार बात आपको यहां पे बताना चाहूंगा। मान लो ये जो मैं एरिया मार्क कर रहा हूं इतना, ठीक है, ये जो मैंने इतना एरिया मार्क किया, मुझे बताओ ये जो पार्टिकल्स हैं वो आपस में भी टकराते हैं और हमारा जो कंटेनर है उसकी जो ये वॉल है, ये जो वॉल है ना, इससे भी टकराते हैं। कम ऑन, यस और नो? ये जो पार्टिकल हैं आपस में भी टकराते हैं और हमारे कंटेनर के वॉल के साथ भी टकराते हैं। जब ये वॉल के साथ टकराते हैं तो मुझे एक बात बताओ, क्या वो वो सारे पार्टिकल्स कुछ ना कुछ फोर्स डालेंगे इस वॉल के ऊपर? ये सारे पार्टिकल वॉल के ऊपर कुछ ना कुछ फोर्स एग्जर्ट करते हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं? Pressure. Pressure exerted by the gas. It is the force exerted by the gas particles per unit area on the walls of the container. ठीक है, सिंपल बात आपको समझ में आई। मेरे ऊपर भी एयर का प्रेशर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। मतलब क्या, एयर के जितने मॉलिक्यूल्स हैं, जो पार्टिकल्स हैं, वो मेरे साथ टकरा रहे हैं, मेरे बॉडी के साथ टकरा रहे हैं और इसके ऊपर, मेरे शरीर के ऊपर कुछ प्रेशर डाल रहे हैं, कुछ फोर्स एग्जर्ट कर रहे हैं, इसी को हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोलते हैं। ठीक है, अब मान लीजिए ये जो वॉल है इसका एरिया, इसका एरिया, ये जो वॉल आपको दिखाई दे रही है इसका एरिया वन मीटर स्क्वायर है। बात समझ में आई? इसका एरिया कितना बोला मैंने? One metre square. अभी ध्यान से सुनना, अभी ध्यान से सुनना। वॉल का एरिया कितना था? One metre square. आपको पता है प्रेशर क्या होता है? Force upon area, force per unit area, pressure. अगर मैं बोलूं वन न्यूटन का फोर्स, ये जो पार्टिकल है गैस के, वन न्यूटन का फोर्स लगा रहे थे on one metre square area, वो जो कंटेनर का जो वॉल था वो वन मीटर स्क्वायर का था, तो वन न्यूटन का फोर्स अगर वन मीटर स्क्वायर पे लग रहा है, इसको हम बोलते हैं वन पैस्कल। पैस्कल प्रेशर का एक यूनिट है, ठीक है, पैस्कल क्या है? प्रेशर का एक यूनिट है। एंड बाय the way, हम जो प्रेशर एक्सपीरियंस करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर, उसको हम वन एटमॉस्फेयर प्रेशर बोलते हैं।
One atmosphere pressure मतलब किसी भी सी लेवल पे आप जाते हो, सी लेवल पे, तो जो हवा का दबाव हमारे ऊपर है वो कितना है? One atmosphere. And one atmosphere की वैल्यू क्या है? One point zero one into ten to the power five pascal. हम बोल रहे हैं ना कि हवा का दबाव कितना है, वन एटमॉस्फेयर, तो वन एटमॉस्फेयर का मतलब क्या, one point zero one into ten to the power five pascal, इतना सारा प्रेशर हमारे ऊपर होता है, ये होता है वन एटमॉस्फेयर प्रेशर। ठीक है, वन पास्कल क्या होता है? One newton per metre square, इसको हम पास्कल बोलते हैं। न्यूटन क्या है? फोर्स है। मीटर स्क्वायर क्या है? एरिया है। Force upon area is nothing but pressure. ठीक है, सारी बातें आपको क्लियर हुई। And pressure exerted by the gas कहां से आता है? वो जो टकरा रहा है ना, जो कंटेनर की वॉल के साथ वो पार्टिकल टकरा रहे हैं, कोलाइड कर रहे हैं, इसी को प्रेशर बोलते हैं। यहां तक की बात पूरी क्लियर है। अब A, B and C show the magnified schematic picture of the three states of matter. Solid में आपको दिखेगा सारे पार्टिकल्स क्लोजली पैक्ड है एंड ये लोग फ्रीली मूव नहीं करते। लिखो यहां पे, do not particles do not move freely, do not move freely. Particles के बीच में ज्यादा स्पेस भी नहीं है, they are closely packed. Liquid में you can see there is space between particles. क्या दिख रहा है? Space between particles, particles के बीच में स्पेस दिखाई दे रही है and free movement, free movement भी दिखाई दे रही है। हालांकि बहुत ज्यादा मूवमेंट नहीं है और बहुत ज्यादा स्पेस भी नहीं है। सबसे ज्यादा स्पेस कहां है? गैसेस के बीच में बहुत सारी स्पेस है, पार्टिकल्स के बीच में lots of space and movement भी हाई स्पीड वाली रहेगी। Particles are moving with high speed. लिख दो यहां पे, particles move with high speed, particles are moving with high speed. तो ये तीनों state of matter I hope आपको समझ में आए हैं। सॉलिड को आप ज्यादा कंप्रेस नहीं कर सकते, they are almost non compressible, rigid है। लिक्विड को आप थोड़ा कंप्रेस कर सकते हैं लेकिन उसकी भी कंप्रेसिबिलिटी बहुत कम है। गैसेस को आप कंप्रेस करके लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहां तक सब कुछ क्लियर है, आगे चलते हैं। तो अब ये लोग क्या पूछ रहे हैं, can matter change its state? Yes, of course matter can change its state. वो अगर सॉलिड है तो सॉलिड से वो लिक्विड में जा सकता है, लिक्विड से वो गैशियस स्टेट में भी जा सकता है। तो मैटर स्टेट चेंज तो करता है, लेकिन जब चेंज ऑफ स्टेट होता है किन कारणों से हो रहा है और एग्जैक्टली पार्टिकल्स के बीच में किस तरीके का इंटरैक्शन हो रहा है, ये हमें समझना है। यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग कुछ चीजें आपको यहां पर बताने वाला हूं, ध्यान से सुनते जाइएगा। Effect of change of temperature, temperature अगर मैं चेंज करूं तो किस तरीके से स्टेट चेंज होता है, ये हमें समझना है यहां पर। तो आपको दिख रहा है एक बीकर लिया हुआ है, बीकर, उस बीकर में मैंने वन केजी आइस लिया है। कितना लिया है? One KG ice. नीचे आपको दिख रहा है एक बर्नर लगाया हुआ है, बर्नर, एंड यहां पे एक थर्मोमीटर भी है, थर्मोमीटर। थर्मोमीटर में अभी क्या बता रहा है कि टेम्परेचर जीरो डिग्री के नीचे है, मतलब आइस का जो टेम्परेचर अभी कितना है, जीरो डिग्री के नीचे है। इतनी बात आपको समझ में आई। एक किलो आइस लिया है बीकर के अंदर, थर्मोमीटर में जीरो डिग्री के नीचे का टेम्परेचर बता रहा है और बर्नर लगा हुआ है। तो अब क्या करूं मैं मैं मेरा एक्सपेरिमेंट स्टार्ट करूंगा। देखिए, पहली बात आपको आइस दिख रही है, आइस में जो पार्टिकल्स हैं वाटर के, वो, अरे बाबा आइस सॉलिड है ना, आइस कैसा है? Ice is a solid. Solid मतलब उसके पार्टिकल्स क्लोजली चिपके हुए हैं, पार्टिकल्स are close, ऐसा बोल सकता हूं। हालांकि वाटर में एनोमेलस बिहेवियर भी दिखता है। पानी की जो डेंसिटी होती है वो चार डिग्री पे सबसे ज्यादा होती है, जीरो डिग्री पे डेंसिटी कम होती है एक्चुअली। उसके पीछे चलो अलग रीजंस है, लेकिन इन जनरल अगर मैं कोई भी सॉलिड की बात करूं, इन जनरल पानी को छोड़ के सॉलिड की बात करूं तो सॉलिड स्टेट में पार्टिकल्स are closely packed, इतना मैं बोल सकता हूं। And particles are not moving much, ऐसा बोल सकता हूं, particles are not moving, simple बता रहा हूं, not moving much. Particle ज्यादा हिल नहीं पा रहे हैं, उनके पास काइनेटिक एनर्जी कम है। ये भी लिख दूं, लिख दूं तो समझ जाओगे आप, काइनेटिक एनर्जी is less, ऐसा बोल दूं। क्या ये बात आपको समझ पा रही है? समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? आ रही है ना। पार्टिकल्स क्लोजली पैक्ड है, ज्यादा हिल नहीं पाते, काइनेटिक एनर्जी कम होती है सॉलिड स्टेट में। इतनी बात हमने कर दी कर दी। अब देखिए, अब अगर मैं नीचे से बर्नर चालू करूं, आग लगाना चालू करूं, on increasing the temperature of the solid, अरे एक बात बताओ, हम नीचे से आग लगा रहे हैं मतलब हम कुछ ना कुछ एनर्जी दे रहे हैं, हम एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं। On increasing the temperature the kinetic energy of the particle increases. हमने हीट एनर्जी प्रोवाइड की तो जो पार्टिकल्स हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, इनकी जो मूवमेंट है वो ज्यादा फास्ट हो जाएगी। Are you understanding? The energy supplied by heat overcomes the forces of attraction between the particles. सारी बातें एकदम डिटेल में बताऊंगा, कोई चिंता की बात नहीं है। पहली बात तो हमने हीट प्रोवाइड की तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। अच्छा, धीरे धीरे क्या हुआ, टेम्परेचर जीरो डिग्री पे आया, आपको दिख रहा है थर्मोमीटर में, देखिए और मुझे बताइए क्या टेम्परेचर जीरो डिग्री पे आ चुका है? हीट करते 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 टेम्परेचर जीरो डिग्री पहुंचा। अब ये जो पार्टिकल्स हैं इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी एंड हमने जो भी एनर्जी सप्लाई की it will overcome, क्या लिखा है पढ़ो फिर से एक बार, it will, जो भी एनर्जी हमने प्रोवाइड की it will overcome the forces of attraction between the particles. पहले पार्टिकल चिपके हुए थे, उनके बीच में कोई तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था जो उनको पकड़ के रख रहा था, हीट के वजह से पार्टिकल्स दूर दूर जाएंगे, उनका जो फोर्स है, जो अट्रैक्शन है वो टूटने लगेगा and now the particles will move freely.
सिंपल बात बता रहा हूं, पार्टिकल चिपके हुए थे, हीट देने के वजह से काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी एंड पार्टिकल दूर हो जाएंगे, उनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था वो कम हो गया। Now they are moving away from each other. Simple बात आपको बताई, क्या आपको ये बात समझ में आई? यस और नो? अब देखो, आपको दिख रहा है आइस धीरे धीरे लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है। आइस के जो क्यूब्स हैं उनकी साइज धीरे धीरे छोटी हो रही है, लिक्विड वाटर बढ़ रहा है एंड धीरे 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 सारा का सारा आइस कन्वर्ट हो गया इनटू लिक्विड वाटर। इतनी बात आपको समझ में आई? यस और no? Now the minimum temperature at which a solid melts to become a liquid, एकदम सिंपल बात, ऐसा एक टेम्परेचर जिस पे सॉलिड मेल्ट होकर लिक्विड बन गया एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ये सारा कार्यक्रम हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे कर रहे हैं, मतलब कितने पे? वन एटमॉस्फेयर पे। कितना होता है sir? One point zero one into ten to the power five pascal. सारी बातें आपको बताते चल रहा हूं, है ना। ये प्रेशर हमने बताया वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, उस पे जिस टेम्परेचर पे सॉलिड मेल्ट होकर लिक्विड बन गया उसको हम क्या बोलते हैं? मेल्टिंग पॉइंट बोलते हैं। Simple. The melting point of a solid is an indication of the strength of the force of attraction between its particles. पानी पानी की बात करता हूं तो ये जो पानी है वो जीरो डिग्री सेल्सियस पे मेल्ट हो रहा है। हाँ, जीरो डिग्री सेल्सियस पे मेल्ट हो रहा है। अगर मैं टंगस्टन की बात करूं, टंगस्टन, तो वो three thousand four twenty two तीन हजार चार सौ बाईस डिग्री सेल्सियस पे मेल्ट होता है। मतलब can I से टंगस्टन एक मेटल है, उसके अंदर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है पार्टिकल के बीच में वो बहुत हाई है, इसलिए उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई है। आपके घर पे सॉल्ट होता है, सॉल्ट वो करीब करीब आठ सौ डिग्री सेल्सियस पे मेल्ट होता है। मतलब सॉल्ट के भी जो पार्टिकल हैं उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन हाई है। तो ये मेल्टिंग पॉइंट क्या बताता है? The degree और the strength of the force of attraction. जितना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पार्टिकल के बीच में ज्यादा है उतना मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होगा। वाटर के बीच में इतना ज्यादा नहीं है तो जीरो डिग्री सेल्सियस पे मेल्ट हो जाता है। Are you understanding? Melting point indicates the strength of force of attraction between the particles of the matter. इतनी बात एकदम क्लियर है। अच्छा, और एक दो प्यारी बातें करना चाहूंगा। आपने सेल्सियस सेल्सियस स्केल सुना है एंड आपने एक केल्विन स्केल सुना होगा, Kelvin scale, Celsius and Kelvin. अब क्या है, हम वाटर का melting point zero degree Celsius पकड़ते हैं, लेकिन केल्विन स्केल में वो होता है two seventy three point one five kelvin. Simple हिसाब बताता हूं, zero degree Celsius zero degree Celsius is equal to two seventy three point one five kelvin.
तीन अलग अलग स्केल्स हैं, सेल्सियस स्केल है, केल्विन है और फ़ारेनहाइट भी होता है। ये सारे स्केल्स क्या हैं, टेम्परेचर बताते हैं, टेम्परेचर की स्केल्स है, बराबर है। सेल्सियस में melting point zero degree Celsius है, केल्विन में उसी को हम two seventy three point one five kelvin बोलते हैं। एंड अगर राउंड ऑफ करना हो तो इसको राउंड ऑफ करके मैं simply two seventy three kelvin बोल सकता हूं। क्या ये बात बराबर है? अच्छा sir, zero degree two seventy three है तो टेन डिग्री सेल्सियस क्या होएगा? To eighty three kelvin. बहुत सिंपल हिसाब है। सर ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस क्या होगा? To ninety three kelvin. क्या ये बात बराबर है? सिंपल हिसाब बता रहा हूं, ज्यादा कुछ नहीं है। Zero degree Celsius is equal to two seventy three point one five kelvin, round off करके टू सेवेंटी थ्री, तो दस degree two eighty three kelvin, twenty degree two ninety three kelvin, thirty degree क्या हो गया? Thirty degree Celsius three zero three kelvin. बहुत सिंपल बातें बता रहा हूं, प्यारी बातें बता रहा हूं, सिंपल बातें बता रहा हूं, यहां तक कोई डिफिकल्टी है नहीं है, ठीक है। मेल्टिंग पॉइंट आपको समझ गया। The temperature, the minimum temperature, minimum temperature मतलब जीरो डिग्री तो चाहिए ना मेल्ट होने के लिए, माइनस वन पे होगा नहीं होगा, माइनस टू पे होगा नहीं होगा, जीरो पे हो जाएगा। The minimum temperature at which the solid will melt into a liquid at atmospheric pressure, it is called as the melting point. ठीक है, अब एक बात गौर कीजिएगा, यहां तक सारी बातें क्लियर है। अच्छा बाय the way, जो हीट हमने प्रोवाइड की थी, मुझे बताइए जो हीट हमने प्रोवाइड की वो हीट कहां गई? पार्टिकल्स के बीच में, पार्टिकल्स के बीच में जो भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, पार्टिकल्स के बीच में जो भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसको ओवरकम करना है। ओवरकम मतलब क्या? उस अट्रैक्शन को ब्रेक करना है। तो जो भी हम हीट प्रोवाइड कर रहे थे वो हीट इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम करने में गई है। ध्यान से समझिएगा, यहां तक आपको बात समझ में आई है। अब देखो थर्मोमीटर में बताओ कितना है? जीरो डिग्री सेल्सियस। अभी भी कितना है? Zero degree Celsius. सारा का सारा आइस जब तक मेल्ट नहीं हो जाता, हम नीचे से हीट तो कर रहे थे, अरे मैं हीट तो कर रहा था ना, मैं गर्म तो कर रहा था, मेरा बर्नर तो जल रहा है, लेकिन जब तक सारा का सारा आइस वाटर में कन्वर्ट नहीं हुआ, टेम्परेचर जीरो डिग्री ही था। मतलब जितनी भी हीट हम दे रहे थे वो सारी की सारी हीट कहां जा रही थी? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम ओवरकम करने में, पार्टिकल्स के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसको तोड़ने में जा रही थी। क्या कहते हैं, ध्यान से सुनिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। The temperature of the system does not change till all the ice melt. जब तक सारा आइस मेल्ट नहीं होता, जीरो डिग्री सेल्सियस ही दिख रहा है। This heat, जो भी हीट हम दे रहे थे, gets used up in changing the state by overcoming the force of attraction between the particles. क्या ये बात एकदम क्लियर है? जितनी भी हीट हम दे रहे थे वो सारी की सारी हीट पार्टिकल के बीच का जो फोर्स है उसको तोड़ने में चली गई। टेम्परेचर बढ़ा नहीं। टेम्परेचर कब बढ़ेगा? जब सारा आइस कन्वर्ट हो जाएगा पानी में, फिर टेम्परेचर बढ़ना स्टार्ट होगा। तो ये जो हीट है इसको हम बोलते हैं लेटेंट हीट। ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनना। लेटेंट मतलब हिडन, Heat मतलब एनर्जी। जितनी भी एनर्जी हम दे रहे थे, टेम्परेचर नहीं बढ़ रहा था, हीट दे रहे हैं, टेम्परेचर नहीं बढ़ रहा है, चेंज ऑफ स्टेट हो रहा है, इसको हम हिडन हीट बोलते हैं, लेटेंट हीट बोलते हैं। Latent heat of latent heat of fusion. ध्यान से समझिए, जब एक सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है हम इसको मेल्टिंग बोलते हैं। जब एक सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होता है इसको हम मेल्टिंग बोलते हैं, हम इसको फ्यूजन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ्यूजन। मेल्टिंग का दूसरा नाम है फ्यूजन। तो ये जो लेटेंट हीट है, हिडन हीट, ये हीट कहां गई? मेल्ट करने में गई, चेंज ऑफ स्टेट में गई, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ओवरकम करने में गई। इसको मैं बोलता हूं latent heat of fusion. Heat is absorbed to overcome the force of attraction. क्या आपको ये बात एकदम क्लियर हो रही है? बेसिक एकदम बता रहा हूं। Latent heat of fusion, hidden heat, वो हीट आपको कहीं और दिखेगी नहीं, वो सिर्फ पार्टिकल्स के बीच का फोर्स तोड़ने में एब्जॉर्ब हो गई। Latent heat of fusion of fusion, ठीक है। इसका डेफिनेशन कैसे रहेगा? Definition, the amount of heat energy that is required to change one kilogram of solid into liquid at atmospheric pressure at melting point, it is known as the latent heat of fusion. Simple एकदम भाषा में, it is the heat energy required to change the state of one kilogram of solid into one kilogram of liquid at atmospheric pressure at melting point is called as latent heat of fusion. कोई दिक्कत की बात है? सिंपल सा डेफिनेशन है। जो हीट एक किलो सॉलिड को एक किलो लिक्विड में कन्वर्ट करने में लगती है at atmospheric pressure at melting point, it is called as latent heat of fusion. Is this very clear? आखिरी बात क्या बताइए, particles in water at zero degree Celsius have more energy as compared to particles in ice at the same temperature. Sir इसका क्या मतलब है, नहीं समझ में आ रहा है। सुनो ध्यान से सुनिए, मुझे बताओ, आइस जीरो डिग्री सेल्सियस पे है, मतलब ये सॉलिड है, सॉलिड, ध्यान से सुनना। तो ये जो आइस के पार्टिकल हैं उनके पास कुछ एनर्जी होगी, हाँ। फिर हमने इसको हीट किया, हमने इसको हीट दी, लेटेंट हीट प्रोवाइड की, तब जाके आइस मेल्ट होके वाटर बना। लेकिन वो जीरो डिग्री सेल्सियस पे ही है, पानी भी अभी जीरो डिग्री सेल्सियस पे है, सारा का सारा आइस कन्वर्ट होकर पानी बना जीरो डिग्री सेल्सियस पे, मतलब टू सेवेंटी थ्री केल्विन। इसको मैं टू सेवेंटी थ्री केल्विन बोलूं तो चलेगा? यस। तो मुझे बताओ, आइस के पार्टिकल्स में ज्यादा एनर्जी होगी कि वाटर के पार्टिकल्स में? ऑफ कोर्स, किस में ज्यादा एनर्जी होगी बताइए?
Liquid. ज्यादा एनर्जी किस में है? वाटर में है, because हमने लेटेंट हीट प्रोवाइड की स्टेट चेंज करने के लिए। तो जो वाटर के पार्टिकल्स हैं एट जीरो डिग्री सेल्सियस उनमें ज्यादा एनर्जी है एज कंपेयर टू आइस के particles at zero degree Celsius. I hope ये एकदम बेसिक कॉमन सेंस की बात आपको समझ में आई। हमने एनर्जी प्रोवाइड की तब जाके स्टेट चेंज हुआ, आइस वाटर बना जीरो डिग्री सेल्सियस पे। तो जो वाटर के पार्टिकल हैं जीरो डिग्री सेल्सियस पे, they have more energy as compare to particle of ice at zero degree Celsius. क्या ये छोटी सी बात आपको समझ में आई? क्या ये latent heat of fusion, hidden heat जिसको हम बोलते हैं, जो हीट एब्जॉर्ब हो जाती है स्टेट चेंज में, ये आपको समझ में आई है? I hope I है। ठीक है, एकदम बेसिक बता रहा हूं सब कुछ। दूसरी बात, अब मुझे बताओ, when we supply heat energy to water, हम और हीट करें और हीट करते जाएं, particles start moving even faster, मतलब काइनेटिक एनर्जी और ज्यादा बढ़ेगी। आपको दिख रहे हैं पार्टिकल्स अब बहुत तेज मूव कर रहे हैं। सॉलिड के पार्टिकल एकदम चिपके हुए थे, फिर लिक्विड जब बना तब पार्टिकल्स के बीच में थोड़ी थोड़ी स्पेस आई, उनके पास काइनेटिक एनर्जी आई, लेकिन हम और हीट करें तो वो काइनेटिक एनर्जी बढ़ते जाएगी, मूवमेंट और ज्यादा फास्ट होते जाएगी, एंड धीरे धीरे करके can you see hundred degree Celsius आ गया। क्या आ गया यहाँ पे? Hundred degree Celsius. धीरे धीरे करके हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पहुंचा। अब क्या होगा? अब यहां पर बॉइलिंग स्टार्ट होगी पानी की। ये आ गया बॉइलिंग पॉइंट, पानी का क्या स्टार्ट हो गया? बॉइलिंग स्टार्ट हो गया। सर यहां पर क्या होगा? देखिए, a temperature is reached, a temperature is reached when the particles have enough energy to break free from the force of attraction of each other. At this temperature, liquid starts changing into gas. मतलब एक बात आपको बताऊं, ये लिक्विड के भी जो पार्टिकल्स थे, लिक्विड के लिक्विड के इनके बीच में भी कुछ ना कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था, कुछ तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था जो इनको पकड़ के रख रहा था। Come on, yes और नो? यस और नो? लेकिन एक पॉइंट ऐसा आया, एक टेम्परेचर ऐसा आया कि इनके पास इतनी सारी काइनेटिक एनर्जी आ गई कि अब ये सारे पार्टिकल एक दूसरे से एकदम मुक्त हो गए हैं। इनके बीच का जितना भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था वो सारा फोर्स ब्रेक हो जाएगा। इतनी काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी कि ये एक दूसरे के बंधन से मुक्त हो गए हैं, एक दूसरे के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से मुक्त हो गए हैं। एट this temperature सारे के सारे पार्टिकल्स दूर जाना स्टार्ट करेंगे, एक दूसरे से बहुत दूर जाना स्टार्ट करेंगे। इसको हम बोलते हैं the liquid will start changing into gas. आपको ये बात समझ में आ रही है? The temperature at which, simple definition, the temperature at which liquid starts boiling at atmospheric pressure, it is called as boiling point. The temperature at which solid melts is called melting point. The temperature at which liquid boils is called the boiling point at atmospheric pressure. एकदम सिंपल बात। क्या ये बात क्लियर है?
इनके पास particles have enough energy to break free from the force of attraction. एक दूसरे के बंधन से मुक्त हो गए, एक दूसरे के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से मुक्त हो गए, and they are changing into gas. Boiling is a bulk phenomenon. मतलब क्या, ये बॉइलिंग सिर्फ सरफेस पे हो रही है क्या? सिर्फ ऊपर का जो सरफेस है वहां पे गैस बन रही है? नहीं, पूरे के पूरे, अगर ये बर्तन है, इस बर्तन में मैं पानी को बॉइल करूं तो मुझे बबल्स दिखेंगे पूरे पानी में, नीचे से लेके ऊपर तक। आपको दिख रहे हैं बबल्स? यहां पर गैस के बबल्स बनेंगे, वेपर के बबल्स आपको पूरे लिक्विड में दिखेंगे। इसको मैं बल्क फेनोमेनन बोलता हूं। It is not a surface phenomenon, सिर्फ सरफेस पे हो रहा है नहीं, पूरे के पूरे पानी में हो रहा है, पूरा जो पानी का बल्क है उसमें हो रहा है। बबल्स जो है वेपर के, किसके? वाटर वेपर के बबल्स पूरे पानी में दिख रहे हैं। It is called a bulk phenomenon. I hope ये पॉइंट क्लियर है। अब मुझे एक बात बताओ, लास्ट पॉइंट, यहां तक आप बात समझ गए? लास्ट पॉइंट, ये सारा का सारा कन्वर्जन वाटर का वाटर का वेपर में कन्वर्ट होना, मतलब लिक्विड का गैस में कन्वर्ट होना, ये पूरा कार्यक्रम हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे ही होगा। टेम्परेचर और ऊपर जाएगा नहीं। आप नीचे से गर्मी तो दे रहे हो, आप नीचे से हीट तो कर रहे हो, लेकिन टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा। तो ये सारी गर्मी कहां जाएगी? टू ओवरकम, गर्मी कहां जा रही है? To overcome the force of attraction between particles. Particles के बीच का जो भी बॉन्ड है उसको ब्रेक करने में एनर्जी जा रही है, एनर्जी एब्जॉर्ब हो रही है इन चेंज ऑफ स्टेट। इसको भी मैं बोलता हूं, क्या बोलता हूं? Latent heat of vaporization. Heat energy is absorbed in change of state from liquid to gas. That absorbed heat is called as latent heat of vaporization. Solid से लिक्विड में कन्वर्ट करने में जो हीट एब्जॉर्ब हुई वो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन थी। लिक्विड से गैस में कन्वर्ट करने में जो हीट एब्जॉर्ब हुई वो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन है। एकदम सिंपल बात। अच्छा, इसका डेफिनेशन कैसा रहेगा मुझे बताओ, इसका डेफिनेशन कैसा रहेगा? इसके पहले चलते हैं। अच्छा, ये डेफिनेशन आपको दिख रही है, ये वाली लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन की डेफिनेशन है। इसी में the amount of heat energy that is required to change one K G of liquid लिखूं, one K G of liquid into gas at atmospheric pressure at its boiling point is known as the latent heat of vaporization. Liquid का गैस हो रहा है at boiling point is called as latent heat of vaporization. इतना ही फर्क है, आपको बात समझ में आ रही है? यही फर्क है बस, यही डेफिनेशन बनेगा लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन का। Come on, yes और no, is this very clear?
एकदम क्लियर हो गई सारी बात। एंड एक आखिरी बात क्या बतानी है, ये सब हम बता चुके हैं। चलिए, particles in steam that is water vapour at three seventy three kelvin, three seventy three मतलब hundred degree Celsius, hundred degree Celsius, not thousand, hundred degree Celsius have more energy than water at the same temperature. मतलब क्या, मेरे पास अगर वाटर है जो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस का है एंड मेरे पास स्टीम है जो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस की है, किसके पार्टिकल में ज्यादा काइनेटिक एनर्जी होगी? Of course steam. पानी ने एनर्जी एब्जॉर्ब की, चेंज ऑफ स्टेट हुआ, वाटर का स्टीम बना, तो एनर्जी ज्यादा कहां है? स्टीम में है। Particle in steam have more kinetic energy as compared to water at the same temperature. This is because particles in steam have absorbed the extra energy in the form of latent heat of vaporization. Heat energy absorb हो गई, latent heat of vaporization. And आपको यहाँ पे boiling पूरे पानी में दिख रही है, इसको हम बोलते हैं बल्क फेनोमेनन। पूरे पानी में बॉइलिंग दिखेगी, सिर्फ ऊपर ऊपर नहीं दिखती, पूरे पानी में। Is this clear? एकदम सारी बातें क्लियर हो गई हैं। तो मैं एक आखिरी बात बताऊं, सॉलिड को आप हीट करो तो लिक्विड बनता है, लिक्विड को हीट करो तो गैस बनता है, गैस को कूल करो तो लिक्विड बनता है, लिक्विड को कूल करो तो सॉलिड बनता है। ये तो आप जानते हो। Change of state because of temperature, ठीक। फिर there are some that change directly from solid state to gaseous state. आपने ड्राई आइस सुना होगा, ड्राई आइस ये होता है solid C O two, solid carbon dioxide, इसको ड्राई आइस बोलते हैं। ये लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होता। शादी वगैरह में आपने देखा है जो स्मोक मशीन होती है, है ना, पूरा सा धुआं धुआं बनाते हैं नीचे, वो ड्राई आइस यूज करके बनाते हैं। ड्राई आइस को पानी में डाल देते हैं, उससे धुआं निकलता है सारा। तो ड्राई आइस जो है, ये ड्राई आइस का एक टुकड़ा लिया मैंने, वो डायरेक्ट गैशियस स्टेट में कन्वर्ट होगा, लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होता। इसको हम बोलते हैं सब्लिमेशन, सब्लिमेशन। उसी तरह से कपूर देखा है आपने, कपूर, कैम्फर, कैम्फर बोलते हैं, ये भी सॉलिड से सीधा गैस में कन्वर्ट होगा, ये लिक्विड में नहीं जाता, ये भी सब्लिमेट होता है। उसी तरह आपने नैफ्थलीन देखा होगा, नैफ्थलीन, डांबर गोली बोलते हैं मराठी में, नैफ्थलीन। ये कपड़ों के बीच में रखा जाता है, टॉयलेट बाथरूम में रखा जाता है। जो यूरिनल होता है, आपने देखा है सुलभ शौचालय में आपको यूरिनल में भी वो छोटे छोटे व्हाइट कलर के टैबलेट्स दिखते हैं, नैफ्थलीन के बॉल्स बोलते हैं, जिससे अगर कोई खराब बदबू आ रही है तो वो कन्वर्ट हो जाती है, मतलब एक अच्छा सुगंध क्रिएट होती है वहां पे नैफ्थलीन। ये भी डायरेक्टली सॉलिड से गैस में कन्वर्ट होते हैं, ये भी क्या करते हैं, सब्लिमेशन करते हैं, ठीक है।
चलिए, यहां पर ये सेम एक्सपेरिमेंट ये लोग ने दिया है। नीचे एक बर्नर लगाए, एक चाइना डिश ली है, मतलब एक सिंपल पोर्सलिन की डिश ली है, उसके ऊपर एक फनल लगाई है, इन्वर्टेड फनल, इन्वर्टेड फनल, ऊपर कॉटन का प्लग लगाया है, ठीक है, ताकि कोई भी गैस बाहर ना जाए। एंड अंदर आपको दिखेगा इन्होंने कैम्फर लिया, कैम्फर कपूर, उसको गर्म किया तो कैम्फर के वेपर्स बाहर आए, कैम्फर के वेपर्स बाहर आए, मतलब ये डायरेक्ट सॉलिड से सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हुआ, कैम्फर सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हुआ, मतलब सब्लिमेशन हुआ। एंड बाद में ये गैस गैस जो है वो फिर से सॉलिड में कन्वर्ट हुई, गैस जो थी वो फिर से सॉलिड में कन्वर्ट हो गई, ऊपर जाके चिपक गई। इसको हम बोलते हैं डिपोजिशन। देखिए, change of state directly from solid to gas without changing into liquid is called sublimation. Solid से गैस हो रहा है सब्लिमेशन बोलते हैं, एंड गैस से सॉलिड हो रहा है, the direct change of gas to solid without changing into liquid is called as deposition. Simple भाषा में बताऊं तो ये जो गैस थी वो सॉलिड के फॉर्म में डिपॉजिट हो गई, डिपॉजिट मतलब वहां जाके जम गई, इसको हम डिपोजिशन बोलते हैं। गैस का डायरेक्ट सॉलिड में कन्वर्ट होना विदाउट लिक्विड स्टेट, डिपोजिशन। क्या बोलेंगे? Deposition. Is this very clear? Super clear? आगे चलूं? चलिए, effect of change of pressure. अब ये हमने ऑलरेडी देखा है। अगर आप एक गैस लो और ऊपर से आप उसको दबाते जाओ दबाते जाओ, तो उसके जो particles हैं, जो मॉलिक्यूल्स हैं, वो करीब आएंगे करीब आएंगे करीब आएंगे, एंड दबाते दबाते क्या यहां पर चेंज ऑफ स्टेट हो सकता है? हाँ हो सकता है। पहले वो गैस था, दबाते दबाते particles इतने करीब आ गए कि वो लिक्विड में कन्वर्ट हो गया। तो चेंज ऑफ स्टेट प्रेशर के कारण से भी हो सकता है। By applying pressure particles of matter can be brought close together, उनको आप करीब ला सकते हो एंड स्टेट को चेंज कर सकते हो प्रेशर लगाकर। चलिए, by applying pressure and reducing the temperature we can liquefy gases. ठीक है, यहां पर आपको दिख रहा है ये है लिक्विड नाइट्रोजन, उसको प्रेशर भी लगाना पड़ेगा एंड ठंडा भी करना पड़ेगा, दोनों करना पड़ेगा। प्रेशर बढ़ाइए, टेम्परेचर कम कीजिए, नाइट्रोजन का भी लिक्विड बनता है and this is liquid oxygen. Again pressure लगाइए और टेम्परेचर कम कीजिए, आप गैस को लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हो। उसी तरह सी ओ टू तो सॉलिड बन जाता है, सी ओ टू को भी जो ड्राई आइस होता है सॉलिड, वो भी ऐसे ही बनाया जाता है by reducing the pressure and increasing the pressure and reducing temperature. Carbon dioxide का भी सॉलिड फॉर्म होता है। ठीक है, we have heard about solid carbon dioxide, जिसको हम ड्राई आइस बोलते हैं। It is stored under high pressure. जब भी इसका स्टोरेज होता है हाई प्रेशर में स्टोरेज होता है। अगर प्रेशर कम किया जाए Solid C O two will get converted into gaseous state on decrease of pressure to one atmosphere. अगर आपने ये ड्राई आइस को खुले में छोड़ दिया, खुले में मतलब वन एटमॉस्फेयर का प्रेशर, रूम, मैं एक रूम में हूं तो रूम में कितना प्रेशर होगा, वन एटमॉस्फेयर का होगा, यस। तो ये ड्राई आइस को मैंने स्टोरेज से निकाला, स्टोरेज हाई प्रेशर में था, लेकिन मैंने स्टोरेज से निकाल के रूम में रखा वन एटमॉस्फेयर प्रेशर में, तो वो सीधा का सीधा गैस में कन्वर्ट हो जाएगा, लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होएगा। एंड इसीलिए उसको ड्राई आइस बोलते हैं, because वो लिक्विड गीला नहीं होता ना, पानी बनता ही नहीं है, लिक्विड बनता ही नहीं है, डायरेक्ट सॉलिड से गैस चला जाता है, so it is called as dry ice. ठीक है, चलो फिर यहाँ पे सिंपल ये लोग ने डायग्राम दिया है चेंज ऑफ स्टेट का। सॉलिड को आप अगर हीट करके लिक्विड बनाओ इसको फ्यूजन बोलते हैं, लिक्विड को आप हीट करके गैस बनाओ इसको वेपराइजेशन बोलते हैं। अच्छा, मेल्टिंग का ही दूसरा नाम फ्यूजन है, बराबर है। एंड गैस को, अच्छा गैस तक हो गया, अब लिक्विड को भी आप ठंडा करके सॉलिड बनाओ तो सॉलिडिफिकेशन बोलेंगे, क्या बोलेंगे, सॉलिडिफिकेशन। गैस को आप ठंडा करके लिक्विड बनाओ उसको कंडेंसेशन बोलेंगे। सॉलिड से अगर सीधा गैस में चला गया तो वो सब्लिमेशन हो गया, गैस से सॉलिड में आ गया तो उसको डिपोजिशन बोला। I hope ये डायग्राम बहुत ही सिंपल है, जो हमने अब तक पढ़ा है वही सब कुछ है, कुछ अलग नहीं है, सिंपल है। ओके, चलिए फिर आते हैं Evaporation पे। अब Evaporation ये भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, छोटा सा ही है, ऑलमोस्ट अपना चैप्टर खत्म होने के कतार पे ही है। देखिए, आपने पानी कहीं पे गिरा दिया, जमीन पे गिरा हुआ पानी है, क्या वो धीरे धीरे इवेपोरेट होके वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा? हाँ होता है, आप जानते ही हो ये। कपड़े सुखाते हैं तो कपड़ा भी गीला है, उसके अंदर लिक्विड है, वो धीरे धीरे पानी जो है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, कपड़ा सूख जाएगा। तो do we always need to heat और change the pressure for changing the state of matter? कपड़े को गर्म करना पड़ेगा, कपड़े के कपड़े के नीचे बर्नर गैस लगाना पड़ेगा? नहीं ना, अपने आप वो सूख जाएगा, अपने आप इसके अंदर जितना भी वाटर है वो धीरे धीरे करके वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी को हम क्या बोलते हैं, Evaporation बोलते हैं। कैसे होता है Evaporation, आइए समझते हैं। देखो आपको एक बात बताऊं, ये जो पानी है इसके अंदर पानी के particles हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं, बहुत सारे, मिलियंस, बिलियंस। सारे particles की काइनेटिक एनर्जी सेम नहीं होती। कभी कभी क्या होता है, ये जो सरफेस है इसको मैं क्या बोलूंगा, सरफेस। सरफेस के कुछ particles हैं जो एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे एटमॉस्फेयर से, ठीक है। मुझे बताओ एटमॉस्फेयर में भी गर्मी होती है, हीट होती है, तो सरफेस के जो पार्टिकल हैं वो हीट एब्जॉर्ब करते हैं, उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है और ये particles इस तरह से भाग जाते हैं, ठीक है।
पार्टिकल्स भागते कैसे हैं? उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, they will overcome the force of attraction. मतलब पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो ओवरकम करके ये पार्टिकल पानी से भाग के बाहर चले जाएंगे। इसी को हम Evaporation बोलते हैं। तो देखो, particles of matter are always moving, ये तो हमने बोला, and they are never at rest. Particles हमेशा मूव करते रहते हैं, जिसको हमने ब्राउनियन मोशन भी बोला। At a given temperature in any gas, liquid और solid, there are particles with different amounts of kinetic energy. पानी के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं, यहाँ के अंदर के, उनकी काइनेटिक एनर्जी थोड़ी कम हो सकती है। सरफेस के ऊपर जो मॉलिक्यूल्स हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा हो सकती है, वो एटमॉस्फेयर से हीट एब्जॉर्ब करेंगे, काइनेटिक एनर्जी उनकी बढ़ेगी एंड वो सरफेस से भाग जाएंगे। यही होता है Evaporation. तो एक बात बताऊं, बॉइलिंग बॉइलिंग और Evaporation में क्या फर्क है? Evaporation सिर्फ सरफेस पे होता है, तो ये एक सरफेस फेनोमेनन है, एंड जो बॉइलिंग है, बॉइलिंग वो पूरे पानी में होता है, it is a bulk phenomenon. बात आपको समझ में आई है? Evaporation सिर्फ सरफेस पे होता है, बॉइलिंग पूरे पानी में होता है। ठीक है, come on, is this very clear? कुछ पार्टिकल्स हैं जिनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी एंड वो लोग बाहर चले जाएंगे, सरफेस से उठ जाएंगे और वेपर में कन्वर्ट हो जाएंगे। इसी को हम क्या बोलते हैं? Evaporation. ओके, चलो क्या बोला है, डेफिनेशन देख लो। The phenomenon of change of liquid into vapour at any temperature below boiling point, it's is called evaporation. Alcohol भी इवेपोरेट होता है, आपने देखा होगा, एसीटोन भी इवेपोरेट होता है। ये कुछ बातें हैं जो आगे भी बताऊंगा आपको। पानी पानी का बॉइलिंग पॉइंट हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है, लेकिन अगर मेरे हाथ पे पानी है, क्या मुझे उसको हंड्रेड डिग्री सेल्सियस हीट करना पड़ेगा? नहीं, वो धीरे धीरे करके खुद वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा बिलो बॉइलिंग पॉइंट। इसी को हम क्या बोलते हैं? Evaporation. ठीक है, चलिए, फैक्टर्स that affect evaporation, ये भी कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हैं। ये हम कपड़े सुखाने के एग्जाम्पल को लेकर हम ये समझेंगे कि किस तरीके से Evaporation अफेक्ट होता है। An increase of surface area, मुझे बताओ जब आप कपड़ा सुखाते हो तो क्या आप कपड़े को ऐसे ही सुखा दोगे? अगर ये गीला कपड़ा है, इसको मुझे सुखाना है, तो मैं सिंपली ऐसे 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 करके रख दूंगा, तो क्या वो सूखेगा? नहीं, मुझे इसको स्प्रेड करना पड़ेगा अच्छे से, ऐसे करना पड़ेगा ना, ऐसे करके जब रखूंगा तब ये बराबर से सूखेगा। क्यों मुझे उसको स्प्रेड करना पड़ता है? ताकि ज्यादा से ज्यादा सरफेस एक्सपोज्ड हो एटमॉस्फेयर में, है ना। इस तरीके से अगर मैं करता हूं ऐसे तो सरफेस एक्सपोज हो रहा है? नहीं, मुझे स्प्रेड करना पड़ता है ताकि सरफेस इसका एक्सपोज हो पाए, ज्यादा सरफेस एरिया मिले Evaporation के लिए। तो increase of surface area, if the surface area is increased, rate of evaporation increases. We put clothes for drying, we spread them out, बराबर है, स्प्रेड करेंगे, सरफेस एरिया बढ़ेगा, ज्यादा से ज्यादा पानी इवेपोरेट हो पाएगा। दूसरी बात, इंक्रीज ऑफ टेम्परेचर, जितना आप टेम्परेचर बढ़ाओगे Evaporation फास्ट हो जाएगा। टेम्परेचर बढ़ाना मतलब एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर ज्यादा है, मतलब काइनेटिक एनर्जी मिलते जाएगी, जो पानी के मॉलिक्यूल्स हैं सरफेस के, उनको काइनेटिक एनर्जी ज्यादा मिलेगी तो फटाफट Evaporation हो जाएगा, है ना।
फैक्टर्स अफेक्टिंग, दूसरी बात ह्यूमिडिटी की बात। अगर बारिश है, बारिश, मुझे बताओ बारिश में ह्यूमिडिटी ज्यादा है, मतलब एटमॉस्फेयर में आपके आसपास वाटर वेपर बहुत ज्यादा है। ह्यूमिडिटी मतलब क्या? हवा में जो मॉइस्चर होता है उसको ह्यूमिडिटी बोलते हैं। एंड अगर मैं एक ड्राई सनी डे की बात करूं, sunny day, dry sunny day, तो कपड़े जल्दी कब सूखेंगे? बारिश के टाइम पे सूखेंगे या ड्राई सनी डे पे सूखेंगे? ड्राई डे पे सूखेंगे ऑफकोर्स। Because simple बात आपको बताऊं, यहां पर एयर में मॉइस्चर ज्यादा है, मॉइस्चर एयर में ज्यादा है, यहां पर एयर में मॉइस्चर कम है और यहां पर मॉइस्चर ज्यादा है। Are you understanding? आपने तो ऑब्जर्व भी किया ही होगा ना कि बारिश में अगर कपड़े सुखाए जाएं तो उनको सूखने को टाइम लगेगा। वही आप एकदम धूप में, तड़कती फड़कती धूप में कपड़े सुखाएं तो जल्दी सूखेंगे। तो मुद्दा क्या है बोलने का? Humidity is the amount of water vapour present in air. Air around us cannot hold more than a definite amount of water vapour at a given temperature. हवा जो होती है उसकी भी एक लिमिट होती है वाटर वेपर को होल्ड करने की, ठीक है। अगर बहुत सारा वाटर वेपर हवा में प्रेजेंट है तो Evaporation स्लो होगा। अगर एटमॉस्फेयर में, हवा में वाटर वेपर कम है, मॉइस्चर कम है, तो Evaporation फटाफट होगा। If the amount of water in air is already high, the rate of evaporation is less. ठीक है, तो ह्यूमिड एयर में Evaporation स्लो होता है, ड्राई एयर में Evaporation फास्ट होगा। ठीक, फैक्टर्स अफेक्टिंग Evaporation में एक और चीज, हवा। जितनी तेज हवा होगी उतनी वाटर मॉलिक्यूल्स को वो अपने साथ साथ लेके जाएगी, है ना। It is a common observation that clothes dry fast on a windy day. हवा अगर तेज है, हवा के साथ साथ वाटर मॉलिक्यूल्स भागेंगे। With increase in wind speed, the particles of water vapor move away with the wind, decreasing the amount of water vapor in the surrounding. ठीक है, आसपास वाटर वेपर कम हो जाएगा, हवा के साथ वाटर वेपर चला गया, आपकी एयर अगर ड्राई हो गई तो फटाफट Evaporation हो जाएगा। एयर के अंदर मॉइस्चर कम हो गया तो Evaporation का रेट बढ़ जाएगा ना, यही बात है। हवा आएगी, वाटर वेपर को लेके जाएगी, आपके आसपास की एयर ड्राई हो जाएगी, Evaporation का रेट बढ़ जाएगा। फिर एक और बात, आप डॉक्टर के पास अगर जाते हो इंजेक्शन लगाना है तो वो कॉटन में पहले थोड़ा स्पिरिट या अल्कोहल लेते हैं, अल्कोहल से क्लीन करते हैं, आपको इमीडिएटली ठंडा ठंडा लगता है। क्यों? एक सिंपल बात बताओ, अगर आपके स्किन पे अल्कोहल लगाया जाए, क्या ये अल्कोहल, ध्यान से सुनिएगा बड़ी मजेदार बात, अगर आपके स्किन पे अल्कोहल लगाया, क्या ये अल्कोहल आपके बॉडी से हीट एब्जॉर्ब करेगा? आपका जो स्किन है उसकी हीट एब्जॉर्ब करेगा एंड इवेपोरेट हो जाएगा।
आपके स्किन से हीट एब्जॉर्ब करी, मतलब आपको ठंडा फील होगा, यस और नो। अल्कोहल लगाया, अल्कोहल ने आपकी हीट एब्जॉर्ब कर ली, तो you will you will feel cold, yes और नो। इसी तरह से सिंपल बात आपको बताऊं, नेल पेंट रिमूवर आता है जिसको एसीटोन बोलते हैं, सुना है आपने एसीटोन? ये एसीटोन भी अगर आपके हाथ पे लिया जाए, अगेन वो आपके हाथ से हीट एब्जॉर्ब करेगा। कितनी हीट एब्जॉर्ब करेगा? जितनी उसकी लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन है, जिसकी उतनी लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन है, मतलब जितनी हीट उसको लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट होने के लिए चाहिए to overcome the force of attraction between particles, वो हीट आपके हाथ से एब्जॉर्ब करेगा, आपका हाथ ठंडा हो जाएगा, हीट लूज करेगा, यस और no, and you will feel a cooling effect. The particles gain energy from your palm और surrounding and evaporate, causing the palm to feel cool. आपके हाथ से हीट एब्जॉर्ब हुई, आपकी स्किन से हीट एब्जॉर्ब हुई, आपको ठंडा लगेगा, सिंपल है। चलो उसी तरह से अगर बहुत गर्मी का मौसम है, बहुत गर्मी है, समर चल रही है, तड़कती धूप है, ऐसे टाइम पे आपने देखा होगा रास्ते वगैरह पे लोग पानी डालते हैं। क्यों डालते हैं? After a hot sunny day people sprinkle water on the roof, घर के छपरे पे भी डालते हैं, या फिर open ground, because the large latent heat of vaporization of water helps to cool the hot surface. Simple भाषा में यहां जो पानी आपने डाला वो पानी गर्म सरफेस में से हीट एब्जॉर्ब करेगा एंड इवेपोरेट होगा, यस और नो। मतलब कहना ही से आपका जो सरफेस है वो ठंडा होगा। One more time, water will water will absorb heat from hot surface. वैसे पानी को काफी सारी हीट रिक्वायर्ड होती है, उसकी latent heat of vaporization high है। हाई मतलब क्या? पानी को काफी सारा हीट लगता है लिक्विड से गैस में जाने के लिए। So water will absorb the heat from the hot surface and जो सरफेस है वो ठंडा होगा। यही कंसेप्ट है जमीन पे पानी डालने का, ग्राउंड पे पानी डालने का, ठीक है। दूसरी बात, why should we wear cotton clothes in summer? अभी समर चल रहा है तो एक तो आपको पसीना बहुत आएगा, स्वेटिंग होगी, आपको स्वेटिंग होगी। स्वेटिंग का एक सिंपल मैकेनिज्म आपको बताऊं, अगर आपकी बॉडी स्वेट प्रोड्यूस करती है तो मुझे बताओ वो जो पसीना है वो पसीना भी आपकी स्किन से हीट एब्जॉर्ब करके इवेपोरेट होगा, मतलब आपकी स्किन कैसी होगी? ठंडी होगी, आपकी बॉडी कूल डाउन होगी। सिंपल बात, the heat energy equal to the latent heat of vaporization, मतलब जो स्वेट है, जो पसीना है, वो कितनी हीट एब्जॉर्ब करेगा जितनी उसको वेपर में कन्वर्ट होने के लिए चाहिए, मतलब जितनी उसकी लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन है, वो हीट आपके स्किन से, आपके सरफेस से एब्जॉर्ब होगी। That heat will be absorb from the body, leaving the body cool. Simple. And cotton का क्या फायदा है? Cotton is a good absorber of water and it helps in absorbing the sweat and exposing it to the atmosphere for easy evaporation. मतलब क्या, आपकी बॉडी तो स्वेट बना रही है, आपका जो कॉटन का कपड़ा है वो भी स्वेट को एब्जॉर्ब करेगा। एट अच्छा हवा आ रही है तो हवा के साथ साथ भी आपका जो कपड़ा है उसमें से भी पानी इवेपोरेट होगा, तो कपड़ा भी थोड़ा ठंडा हो जाएगा। एंड आपका बॉडी जितना स्वेट बना रहा है वो स्वेट भी कपड़े में एब्जॉर्ब होगा, तो आपके बॉडी से भी इवेपोरेशन हो रहा है, आपके कपड़े से भी इवेपोरेशन हो रहा है, तो जो कूलिंग इफेक्ट है वो बढ़ जाती है। Are you understanding? That's it. Cotton पहनना है ताकि बॉडी आपकी कूल रहे। And why do we see water, एक सिंपल बात, why do we see water droplets on the outer surface of glass containing ice cold water? अब होता क्या है, आपने ग्लास में ठंडा पानी डाला, तो मुझे एक बात बताओ, इस ग्लास के आसपास की जो एयर है, इस ग्लास के आसपास जो एयर है वो एयर कोल्ड हो जाएगी। एयर में, एयर के अंदर मुझे एक बात बताओ, ग्लास के आसपास की एयर ठंडी हो गई, एयर में वाटर वेपर होगा, ठीक है, water vapour will lose energy. अगर आप किसी चीज को ठंडा करते हो, इसका मतलब क्या, आप उसकी काइनेटिक एनर्जी को कम कर रहे हो। तो एयर अगर ठंडी हो गई, water vapour will lose energy and पानी के मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी कम होगी, तो ये करीब आकर इनके बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बनेगा, मतलब यहाँ पे कंडेंसेशन दिखेगा आपको। तो जो पानी के particles हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी कम होगी, तो ये आपस में कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बनाएंगे एंड वापस गैस से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएंगे, यस और नो। एंड वही लिक्विड के ड्रॉप्स आपको आपके ग्लास के ऊपर कंडेंसेशन के फॉर्म में दिखते हैं। यही बात है ना, और क्या है, बहुत सिंपल पॉइंट है, बहुत प्यारी बात है। The water vapour present in the air on coming in contact with the cold glass, it loses energy, kinetic energy कम होती है, it gets converted to liquid which we can see as water droplets. पानी के particles आपस में फिर से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बनाएंगे, यस और no, come on, yes और नो। उनकी काइनेटिक एनर्जी कम होगी, फिर से वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बनेगा एंड गैस का लिक्विड बन जाएगा, एंड यही हमें वाटर ड्रॉप्स के फॉर्म में बाहर लगा हुआ दिखेगा इस तरह से। So that completes your chapter. हमने काफी सारी बातें पढ़ी हैं आज के लेक्चर में। I hope बहुत ज्यादा लंबा लेक्चर नहीं हुआ है हुआ है एंड सारी बातें latent heat of fusion, latent heat of vaporization, सारी बातें आपको समझ में आई हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। सारे टीचर्स restart with motion के बहुत मेहनत कर रहे हैं आप सभी के लिए। आपका जो प्रोत्साहन है, मोटिवेशन है, वो बनाए रखें लाइक्स और सब्सक्रिप्शन के और कमेंट्स के माध्यम से। तो बस इसी तरह से हम वीडियो बनाते रहेंगे। Again thank you so much for watching. I will see you in the next one. Tata, bye bye.